हेलो स्टूडेंट्स, क्या हाल चाल है आप लोगों के? उम्मीद करता हूं सब बढ़िया होंगे और मजे कर रहे होंगे। तो आज की इस वीडियो के माध्यम से हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं अपना chapter number 6 application of derivatives का एक्सरसाइज 6.3 का इंट्रोडक्शन। और इस पर्टिकुलर लेक्चर में जो मेन टॉपिक हमारा जो रहेगा वो रहेगा मैक्सिमा एंड मिनिमा, ठीक है। सो धीरे धीरे हम लोग डाइव इन करेंगे कि बेसिकली ये मैक्सिमा एंड मिनिमा क्या है, इसका क्या फ़ायदा है, मैथमेटिक्स में हम लोग इसको यूज़ करके कौन कौन सी टाइप की प्रॉब्लम सॉल्व कर पा रहे हैं और कौन कौन से रियल लाइफ यूसेज हैं इस पर्टिकुलर टॉपिक से, ठीक है ना। तो मैं आपको बता दूं कि आजकल जो केस स्टडी क्वेश्चंस आने लगे हैं वो मेजरली आपका एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव से आते हैं और एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव में भी मेजरली मैक्सिमा और मिनिमा से आते हैं, ठीक है ना। तो बहुत ही प्यारा टॉपिक है ये, ठीक है। और NCERT के अंदर काफ़ी बड़ा दिया हुआ है ये टॉपिक, मेरे ख्याल से 20-25 क्वेश्चन तो एक्सरसाइज में है और फिर अगर आप मिसलिनियस एक्सरसाइज में चले जाएंगे तो भी मेजरली पोर्शन जो है वो मैक्सिमा एंड मिनिमा का ही है और एग्जाम में भी आपको ये काफ़ी अच्छे मार्क्स के वेटेज के साथ पूछा जाता है। तो आइए स्टार्ट करते हैं और स्लोली एंड स्लोली पढ़ते हैं क्या है maxima and minima. So maxima and minima है ना। चलिए बच्चों, सो बच्चों बेसिकली टॉपिक है मैक्सिमा एंड मिनिमा और इसके भीतर हम घुसते चले जाएंगे, इसके भीतर हम घुसते चले जाएंगे, ठीक है, इसके भीतर हम घुसते चले जाएंगे। चलिए स्टूडेंट्स, तो देखते हैं मैक्सिमा और मिनिमा में, है ना। तो आइए स्टूडेंट्स देखते हैं मैक्सिमा और मिनिमा में। So let's have a look at some graph, ठीक है। ये दो ग्राफ पे आप नजर डालेंगे, ठीक है। ये आपका सिंपली वही एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस, ठीक है, ये एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस। Now बच्चों बहुत ध्यान से देखेंगे, अगर आप बहुत ही ध्यान से देखेंगे तो मैं यहाँ पे दो ग्राफ बना रहा हूं, है ना, है ना। This is one of the graph, y equal to f x का ग्राफ हमने बना दिया and one of the graph is like this. ये अनदर फंक्शन है, ये अनदर फंक्शन है। अगर स्टूडेंट्स आप बहुत ही ध्यान से देखेंगे तो ये जो ग्राफ है, ये वाला जो पहले वाला ग्राफ है, वो इस पॉइंट पे फंक्शन की मिनिमम वैल्यू को अटेन करता है, ये जो ग्राफ है वो इस पॉइंट पे फंक्शन की मिनिमम वैल्यू को अटेन करता है। और अगर आप इस ग्राफ को देखेंगे तो ये ग्राफ इस पॉइंट पे फंक्शन की मैक्सिमम वैल्यू को अटेन करता है। तो let's say ये पॉइंट जो है हमने कहा C1 है ना, this point is x equal to C1 and this point is let's say x equal to C2। ठीक है, अब इस पॉइंट पे फंक्शन ने क्या अटेन किया बेटा, मिनिमम वैल्यू अटेन किया है ना। फंक्शन ने क्या अटेन किया, मिनिमम वैल्यू। तो इसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, पॉइंट ऑफ मिनिमा और सिंपली शॉर्ट में मिनिमा। तो बेसिकली मिनिमा क्या है, मिनिमा क्या है बच्चों, अगर बात कहें मिनिमा क्या होता है बच्चों, x की वो वैल्यू, x की वो वैल्यू जिसपे फंक्शन का मिनिमम वैल्यू एग्जिस्ट करता है। यानी कि बहुत सारे लोगों को लगता है कि मिनिमा हम लोग इसको बोलते हैं, इसको, बट मिनिमा इसको नहीं बोलते। Minima basically point of minima को बोलते हैं, यानी कि x की वो वैल्यू जिसपे फंक्शन का मिनिमम एग्जिस्ट होता है। ठीक है, सिमिलरली बच्चों अगर हम यहां पे बात करें तो ये पॉइंट जहां पे maximum value of the function attain हो रही है, maximum value of the function attain हो रही है, इसको हम बोलते हैं पॉइंट ऑफ मैक्सिमा या सिंपली मैक्सिमा, या सिंपली मैक्सिमा। और तो यानी कि हम लोग क्या बोलेंगे, C2 क्या है यहाँ पे, मैक्सिमा है। C2 क्या है यहाँ पे, मैक्सिमा है। मैक्सिमा मतलब x की वो वैल्यू, x की वो वैल्यू, x की वो वैल्यू जिसपे f max exist करता है, f max exist करता है। ठीक है, तो मैक्सिमा और मिनिमा का आपको पता चला, यानी कि मैक्सिमा और मिनिमा क्या है, x की वो वैल्यूज जिन पे फंक्शन मैक्सिमम वैल्यू या मिनिमम वैल्यू अकर करता है। ठीक है बेटा, क्लियर है क्या? तो इनको हम लोग, है ना, इसको बोलेंगे हम मैक्सिमा, इसको बोलेंगे हम लोग मिनिमा। ठीक है ना, तो हमारे यहाँ पे इस केस में मिनिमा क्या है, C1 है ना। तो यहां पे मिनिमा क्या है भैया, अगर मैं आपसे पूछूं तो इस केस में मिनिमा क्या है, अगर मैं आपसे पूछूं मिनिमा क्या है तो आप बोलोगे जी x equal to C1 minima है। ठीक है ना। मैं पूछूंगा मैक्सिमा क्या है तो आप बोलोगे भैया x equal to c2 आपका मैक्सिमा है, ठीक है। यानी कि मिनिमा क्या है, जिसपे फंक्शन मिनिमम वैल्यू अटेन करे। मैक्सिमा क्या है, जिसपे फंक्शन मैक्सिमम वैल्यू अटेन करे। अब कोई भी फंक्शन कहां मैक्सिमम अटेन करता है, कहां पे मिनिमम वैल्यू अटेन करता है, इस बात का हम कैसे पता लगाएं? तो देखिए, इस बात को पता लगाने के कुछ गिने चुने मेथड्स हैं, है ना। तो methods to find out, methods to find maximum and minimum value of a function. देखिए बहुत ध्यान समझिएगा, बहुत ध्यान समझिएगा। मैक्सिमम और मैक्सिमा डिफरेंस होता है इसके अंदर, इन दोनों में डिफरेंस है। मैक्सिमम बेसिकली हम लोग एफ मैक्स की बात कर रहे हैं, मैक्सिमा का मतलब हम लोग क्या कर रहे हैं, हम C2 की बात कर रहे हैं, C2 की बात कर रहे हैं, ठीक है ना। ऐसी मिनिमम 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 मतलब हम लोग फंक्शन की मिनिमम वैल्यू की बात कर रहे हैं, एफ मिनिमम की बात कर रहे हैं। वेयरएज मिनिमा, मिनिमा क्या है, मिनिमा is जिस पॉइंट पे मिनिमम वैल्यू आई है, यानी कि C1। तो मैक्सिमम और मैक्सिमा में डिफरेंस होता है, मिनिमम और मिनिमा में डिफरेंस होता है, ठीक है ना बच्चों, क्लियर है। मैक्सिमम आपको वाई एक्सिस पे मिलता है, मिनिमम भी आपको वाई एक्सिस पे मिलता है, मैक्सिमा आपको एक्स एक्सिस पे मिलता है और मिनिमा भी आपको एक्स एक्सिस पे मिलता है। तो मैक्सिमम और मैक्सिमा में डिफरेंस समझ के चलिए, मिनिमम और मिनिमा में डिफरेंस समझ के चलिए। तो बात हो रही थी हमारे हम लोग बात कर रहे थे, हम लोग बात कर रहे थे, क्या बात कर रहे थे कि भैया मैक्सिमम और minimum value of a function, है ना, ठीक है। देखिए अगर आपके पास मिनिमा आ गया तो आप फंक्शन के अंदर x equal to c1 रख के f minimum value भी निकाल सकते हैं। बेसिकली अगर आपको x axis की वैल्यू पता है तो फंक्शन में पुट करके आप y axis की भी वैल्यू निकाल सकते हैं। तो यहां पे हम लोग बात कर रहे हैं कि यार क्या मेथड्स है हमारे पास, methods to find maximum and minimum value of a function, maximum and minimum value of a function, minimum value of a function. अब स्टूडेंट्स बहुत ही ध्यान से समझिएगा, बहुत ही ध्यान से समझिएगा बच्चों, मेथड्स क्या है to find out the maximum and minimum value of a function. तो पहला मेथड तो है कि भैया हम लोग अपनी आंखों से देखेंगे, यानी कि अगर हमें फंक्शन का ग्राफ पता है तो ग्राफ देख के बता देंगे ओए होए यहां पे फंक्शन मैक्सिमम वैल्यू देगा। यानी कि अपनी आंखों से देख के हम लोग हमेशा ग्राफ को देख के ये बता सकते हैं कि फंक्शन कहां पे मैक्सिमम वैल्यू दे रहा है और कहां पे मिनिमम वैल्यू दे रहा है। तो यानी कि पहला मेथड तो क्या है, by inspecting the graph, by inspecting यानी कि इंस्पेक्शन, ग्राफ को चेक करके, by inspecting the graph of a function, the graph of, by inspecting the graph of function. ठीक है भैया, देख के बता सकते हैं। जैसे यहां पे भी तो हमने देख के ही बताया ना कि भाई इस पॉइंट पे फंक्शन मिनिमम वैल्यू देगा, हमने यहां पे देख के ही तो बताया ना कि इस पॉइंट पे फंक्शन मैक्सिमम वैल्यू देगा। तो हम लोग देख के हमेशा बता सकते हैं कि यार अगर हमारे पास ग्राफ है, देखो कुछ भी नहीं है तो कुछ थोड़े बहुत तो ग्राफ हमें आते ही है ना, तो ग्राफ देख के हम बता सकते हैं कि फंक्शन कहां पे मैक्सिमम वैल्यू देता है, कहां पे मिनिमम वैल्यू देता है। ठीक है, इसके बाद second good option is what, by using the range of a function. अगर हमें यह पता चल जाए कि एक फंक्शन की मैक्सिमम क्या औकात है, वो मैक्सिमम कहां तक जा सकता है और मिनिमम कहां तक जा सकता है, यानी कि फंक्शन की रेंज क्या बताता है हमें भैया, रेंज ऑफ अ फंक्शन हमें क्या बताता है कि fx की वैल्यू यानी कि फंक्शन की वैल्यू कहां से लेके कहां तक जा रही है। तो यही आपका मैक्सिमम वैल्यू हुआ, यही आपका मिनिमम वैल्यू हुआ, यही आपका मैक्सिमम वैल्यू हुआ, यही आपका मिनिमम वैल्यू हुआ। क्लियर है? तो यानी कि रेंज ऑफ अ फंक्शन से भी हम बता सकते हैं कि भैया फंक्शन का मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू कहां पे होगा। इसके अलावा दो और मेथड्स हैं, यानी कि ये दो मेथड्स क्या है, डेरिवेटिव, क्योंकि हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव। तो डेरिवेटिव का इस्तेमाल करके भी हम लोग maximum value of a function and hence maxima निकाल सकते हैं और minimum value of the function and hence minima भी निकाल सकते हैं। ठीक है ना। तो यूजिंग the derivative, तो उसके लिए हमारे पास फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट भी है, यानी कि फर्स्ट डेरिवेटिव का इस्तेमाल करके भी हम लोग मैक्सिमा निकाल सकते हैं, और सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट भी हमारे पास होता है। तो जब हम उसको अप्लाई करेंगे तो डेरिवेटिव का इस्तेमाल करके भी हम लोग मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू ऑफ फंक्शन निकाल सकते हैं, या मैक्सिमम और मिनिमम ऑफ फंक्शन निकाल सकते हैं। पांचवा एक मेथड है कि कभी भी अगर फंक्शन हमें दिया हुआ है कि किस क्लोज इंटरवल में वो डिफाइंड है, यानी कि अगर फंक्शन जिस इंटरवल में डिफाइंड है, यानी कि फंक्शन के कुछ एंड पॉइंट्स होंगे, तो एंड पॉइंट्स और क्रिटिकल पॉइंट्स को कंपेयर करते हुए भी हम लोग फंक्शन की मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू को निकाल सकते हैं या मैक्सिमा मिनिमा निकाल सकते हैं। देखिए सिंपल सी बात है, मिनिमा आ गया तो एफ मिनिमम भी आ जाएगा, मैक्सिमा आ गया तो एफ मैक्सिमम भी आ जाएगा। तो इसलिए एक के आने पे दूसरा आ जाता है, तो इसलिए हम लोग इन मेथड से एक के आने से दूसरे आराम से निकाल सकते हैं। अगर हमारे पास मैक्सिमम है तो मैक्सिमा निकाल देंगे, मैक्सिमा है तो मैक्सिमम निकाल देंगे। ठीक है, क्लियर है क्या भैया? अब स्टूडेंट्स बहुत ही ध्यान से समझिएगा, पांचवा मेथड क्या है, On comparison f x value, function की वैल्यू को कंपेयर करेंगे हम लोग कहां कहां पे, at end points and critical points पे, है ना। तो ये थोड़ी सी जगह हमारे को कम पड़ गई है, तो यहां पे इसलिए इनको हम लोग थोड़ा सा और छोटा छोटा कर देते हैं, थोड़ा सा और छोटा छोटा कर देते हैं। ठीक है, कुछ बच्चे कहते हैं सर थोड़ा सा ज़्यादा लंबा लेक्चर ना बनाया करिए, थोड़ा छोटा लेक्चर बनाया करिए। बेटा अब आपकी गलती है ना, आप 12वीं क्लास में आ गए हो, है ना, छोटी क्लास में रहते तो छोटे छोटे लेक्चर बनाते, है ना। तो पांचवा क्या है, अभी आपको शायद ये पांचों के पांचों मेथड समझ में नहीं आएंगे, बट नोट कर लो, जब एक एक करके डिस्कस करेंगे तो समझ में आएगा। तो पांचवा क्या है, on comparing the value of function at end points and critical points and critical points, critical points. ठीक है, क्लियर है क्या भैया? फटाफट से नोट करिएगा, फटाफट से नोट करिएगा। Pause the video to note it down, pause the video to note it down. आइए अब हम लोग जरा 1 2 3 क्वेश्चंस करेंगे फ्रॉम the NCERT, है ना, जो हमको एनसीईआरटी में दिए हुए हैं, और इन दोनों का उपयोग करते हुए, यानी कि ग्राफ को देखते हुए या रेंज ऑफ the function का इस्तेमाल करते हुए जरा क्वेश्चन का सॉल्व करते हैं और थोड़ा सा मैक्सिमा मिनिमा की वैल्यूज निकालते हैं। उसके बाद हम लोग जो है धीरे धीरे इन अदर 3 मेथड्स को भी पढ़ना शुरू करेंगे। तो स्टूडेंट्स फटाफट से वीडियो को पॉज करके प्लीज नोट करिएगा। वेरी गुड, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। ओके स्टूडेंट्स, यहां पे हमारे पास एक एग्जाम्पल है, ठीक है। उसने कहा find the maximum and the minimum. Maximum बोला तो क्या चाहिए भैया अपने को, एफ मैक्स चाहिए। मिनिमम बोला तो क्या चाहिए, एफ मीन चाहिए। If any, अगर एग्जिस्ट होते हो, for the function given by f x equal to x square for x belongs to R. तो यहां पे बच्चों हमारे पास फंक्शन क्या है बच्चों, f x equal to x square. कहने को अगर देखें इसको तो थोड़ा सा ये क्या हो गया हमारे पास, पैराबोला। कैसा पैराबोला हो गया बच्चों? अगर आपको थोड़ा सा भी ये पैराबोला ड्रॉ करना आता है, अगर आपको पैराबोला ड्रॉ करना आता है, चेक कर लो, चेक कर लो, चेक कर लो, चेक कर लो। देखिए बच्चों, ये पॉजिटिव एक्स एक्सिस, ये नेगेटिव एक्स एक्सिस, ये पॉजिटिव वाई एक्सिस। एक्स की पॉजिटिव या नेगेटिव वैल्यू अगर आप लोगे तो वाई हमेशा पॉजिटिव आएगा। तो कुछ ऐसा पैराबोला आ जाएगा, ये कुछ ऐसा पैराबोला आ जाएगा बच्चों, ठीक है ना। ये हमने ग्राफ बना दिया है ना, ये y equal to f x का हमने ग्राफ बना दिया, इसका हमने y equal to x square का ग्राफ बना दिया। अब ग्राफ से देख के पता चलता है कि ये जो फंक्शन है इसका मिनिमम वैल्यू क्या है मेरे भाई, f minimum क्या है, f minimum क्या है, f minimum zero है। ये फंक्शन मिनिमम जीरो दे सकता है, ये फंक्शन मिनिमम जीरो दे सकता है। और कहां दे रहा है, x equal to zero पे, x equal to zero पे दे रहा है। बच्चों बहुत ध्यान से देखिएगा, x equal to zero पे दे रहा है। तो ये फंक्शन मिनिमम वैल्यू कहां दे रहा है, जीरो पे दे रहा है। और कहां दे रहा है, बेसिकली x equal to zero पे दे रहा है। तो यही क्या हुआ बच्चों, आपका मिनिमम हुआ, ठीक है, और ये मिनिमम वैल्यू हुई। फिर से देखते हैं, फिर से देखते हैं, फिर से देखते हैं, फिर से देखते हैं, इसको हटा देते हैं। देखिएगा बच्चों, बहुत ही ध्यान से देखिएगा बच्चों, बहुत ही ध्यान से देखिएगा, फिर से देखते हैं। देखिए बच्चों, आप बहुत ही ध्यान से देखिएगा बच्चों, बहुत ही ध्यान से देखिएगा बच्चों। फंक्शन ने मिनिमम वैल्यू कहां दे रहा है, x equal to zero पे, है ना। x equal to zero पे क्या मिल रहा है हमें, f minimum मिल रहा है, f minimum मिल रहा है, ठीक है ना। तो x equal to zero क्या हुआ मेरा, x equal to zero क्या रहा मेरा, यही तो मिनिमा हो गया। अरे यही तो मिनिमा हुआ मेरे भाई, यही तो मिनिमा हुआ। और मिनिमा पे हमको मिनिमम वैल्यू कितनी मिल रही है, f minimum. F minimum कितना मिल रहा है बच्चों हमें, हमें मिल रहा है जीरो, है ना। तो minimum value of the function क्या मिल रहा है, जीरो मिल रहा है, ठीक है बच्चों। अच्छा, अगर हम लोग मैक्सिमम की बात करें बच्चों, तो देखो क्या आपको पता है ये ग्राफ कभी भी, बच्चों बहुत ही ध्यान से देखेंगे, क्या आपको लगता है कि ये ग्राफ कभी रुकेगा कहीं? चलता रहेगा, चलता रहेगा। यानी कि हमारे की अगर हम लोग बात करें तो हमारे पास maximum value of the function क्या आ रहा है, इंफिनिटी। लेकिन इंफिनिटी कोई रियल नंबर थोड़ा ही है, कोई रियल नंबर थोड़ा ही है, ये कोई रियल नंबर थोड़ी है। तो हम लोग क्या बोलेंगे, एफ मैक्सिमम वो रियल सेंस में do not exist. अब अगर maximum value of the function he exist नहीं कर रहा है तो मैक्सिमा भी एग्जिस्ट नहीं करेगा।
मैक्सिमा भी एग्जिस्ट नहीं करेगा। ठीक है भैया। अच्छा, अगर आप बहुत ही ध्यान से देखो तो उसने आपसे maximum value of the function पूछा था, minimum value of the function पूछा था। ना तो उसने आपसे मिनिमा पूछा था, ना उसने आपसे मैक्सिमा पूछा था, बट हमने फिर भी बताया, हमने एक्स्ट्रा नॉलेज खुद से बताई है। ठीक है बेटा, क्लियर है, हमने एक्स्ट्रा नॉलेज खुद से बताई है। क्या कोई बच्चा इस क्वेश्चन को, क्या कोई बच्चा इस क्वेश्चन को, क्या कोई बच्चा इस क्वेश्चन को, क्या कोई बच्चा इस क्वेश्चन को रेंज से सॉल्व कर सकता है क्या? रेंज से सॉल्व कर सकता है क्या मेरे भाई? रेंज से सॉल्व कर सकता है क्या? मैं करके दिखाता हूं आपको रेंज से सॉल्व। हम इस क्वेश्चन को रेंज से भी सॉल्व कर सकते हैं। देखिए बच्चों, अगर fx बराबर हमारा x² है और x की वैल्यू ऑल रियल नंबर्स, ये क्या दे रखी है? डोमेन ऑफ the function दे रखा है। अब बच्चों एक बात समझो, जिंदगी में x² किसी भी रियल नंबर के लिए जीरो या जीरो से बड़ा होगा, ठीक है, x² zero या जीरो से बड़ा होगा और हमेशा लेस देन इंफिनिटी होगा। तो और एक्स स्क्वायर क्या है? फंक्शन, और फंक्शन की value greater than equal to zero less than infinity, तो रेंज ऑफ the function क्या हो गई भैया? रेंज ऑफ the function क्या हो गई भैया? ये हो गया। इसका मतलब हमारे पास एफ मीन कितना रहेगा? एफ मीन जीरो रहेगा, एफ मीन जीरो रहेगा भैया, minimum value of the function zero रहेगी। और एफ मैक्स हमारे पास क्या रहेगा? इंफिनिटी, और इंफिनिटी कोई रियल नंबर नहीं होता है, इसलिए f max do not exist, do not exist. अच्छा, अब अगर f maximum value of the function exist नहीं कर रहा है तो उसके कॉरेस्पॉन्डिंग मैक्सिमा भी आपका एग्जिस्ट नहीं करेगा। अच्छा, अगर एफ मीन जीरो आ गया है तो मिनिमा कितना आएगा भैया? मिनिमा कितना आएगा? मिनिमा क्या होता है? एक्स वैल्यू, मिनिमा होती है एक्स वैल्यू। तो एफ मीन अगर जीरो है, यानी कि बहुत ध्यान से देखेंगे, अगर मैं फंक्शन की वैल्यू को जीरो रख दूं तो it implies x square की वैल्यू जीरो, it implies x भी जीरो। तो भैया इसका मतलब क्या होगा? मेरा मिनिमा क्या आ जाएगा? एक्स इक्वल टू जीरो। चेक कर लो, तो एक्स इक्वल टू जीरो पे एफ मीन क्या आ गया? जीरो। तो ये मिनिमा है और ये मिनिमम वैल्यू है, ये मिनिमा है और ये मिनिमम वैल्यू है। तो मैंने using the range of the function भी ये क्वेश्चन सॉल्व कर दिया है, ठीक है ना। और ग्राफ से तो मैंने आपको सॉल्व करके दिखाई दिया है। ठीक है बेटा, क्लियर है क्या? क्लियर है बच्चों? जल्दी से बताइएगा। ठीक है, आगे चलें क्या? आगे चलें क्या बच्चों? चलिए, वेरी गुड बच्चों, फटाफट से वीडियो को पॉज करके नोट कर लीजिए बच्चों, फटाफट से वीडियो को पॉज करके नोट कर लीजिए बच्चों। चलिए बच्चों, अब स्टूडेंट्स आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं।
अब स्टूडेंट्स बहुत ही ध्यान से देखेंगे, सेम क्वेश्चन है, कह रहा find the maximum value of the function, यानी कि एफ मैक्स पूछा है और एफ मिन पूछा है। If any of the function given by f x equals to modulus x for x belongs to R। अब बच्चों बहुत ही ध्यान से देखेंगे, बहुत सारे बच्चों को इसका ग्राफ तो आता ही है, हमने बहुत बार बताया, हमने कंटिन्यूटी एंड डिफरेंशिएबिलिटी में भी इसका ग्राफ बताया आपको, ठीक है। सो मॉडुलस एक्स का ग्राफ कैसा होगा भैया? ऐसा, ठीक है ना। मॉडुलस एक्स का ग्राफ कैसा होता है बच्चों? ऐसा, ठीक है। ओके बच्चों, अब स्टूडेंट्स आपको भी दिख रहा है, आपको भी दिख रहा है, क्या दिख रहा है कि भैया ये फंक्शन का मिनिमम वैल्यू कहां एग्जिस्ट करेगा? x equal to 0 पे। यही मिनिमा हो गया, यही मिनिमा हो गया। और x equal to 0 पे फंक्शन क्या दे रहा है? F minimum value दे रहा है। फंक्शन की मिनिमम वैल्यू कितनी है? 0। सो f minimum कितना हो गया बच्चों? Minimum value of the function कितना हो गया? 0 एट x equal to 0। ये कितना हो गया आपका? यही आपका मिनिमा है, ठीक है, यही आपका मिनिमा है। अच्छा, अगर हम लोग maximum value of the function की बात करें बच्चों, तो देखिए ये तो दुनिया जहां में जाता रहेगा, ऐसे जाता रहेगा, जाता रहेगा, यानी कि maximum value of the function तो अप टू इंफिनिटी जाएगा, और इंफिनिटी तो कोई रियल नंबर होता नहीं है, तो हम लोग क्या बोल देंगे? F max do not exist. अब जब फंक्शन की मैक्सिमम वैल्यू ही एग्जिस्ट नहीं कर रही है तो उसके कॉरेस्पॉन्डिंग जो x value है वो भी एग्जिस्ट नहीं करेगी, तो मैक्सिमा भी do not exist, maxima भी do not exist, ठीक है। इसी सेम क्वेश्चन को हम लोग यूजिंग रेंज भी सॉल्व कर सकते हैं, यूजिंग रेंज भी सॉल्व कर सकते हैं। देखिए बहुत सारे बच्चे ना रटते रटत रटंती के तौर पे इस चैप्टर को पढ़ लेते हैं, बहुत सारे बच्चे रटते रटत रटंती के तौर पे इस चैप्टर को पढ़ लेते हैं, ठीक है। उनको बिल्कुल आइडिया नहीं होता कि भाई हमेशा मैक्सिमा मिनिमा में डेरिवेटिव नहीं लगता, अदर टेक्निक्स भी होती हैं सॉल्व करने के लिए। सो यूजिंग रेंज अगर हम लोग बात करें बच्चों, यूजिंग रेंज अगर हम लोग बात करें तो ये सेकंड मेथड बता रहा हूं आपको। आप कोई सा भी एक मेथड एग्जाम में यूज कर सकते हैं, सारे के सारे वैलिड हैं, ठीक है ना। ऐसा कुछ भी नहीं है कि ये वाला वैलिड नहीं है या वो वाला वैलिड नहीं है। अब स्टूडेंट्स देखिएगा फंक्शन क्या है बच्चों आपका, मॉड्यूलस एक्स। आपको भी पता है बेटा मॉड्यूलस एक्स जिंदगी में कोई भी रियल नंबर हो, मॉड्यूलस एक्स हमेशा पॉजिटिव वैल्यू देगा या मिनिमम जीरो वैल्यू दे सकता है। तो मॉडुलस एक्स जिंदगी में जीरो या जीरो से बड़ा होता है हमेशा और लेस देन इंफिनिटी होता है। मॉडुलस एक्स जो है किसी भी चीज का मॉडुलस वो जीरो या जीरो से बड़ा होगा या इंफिनिटी से छोटा होगा। तो इसका मतलब फंक्शन जो है हमारा ग्रेटर, फंक्शन की वैल्यू जीरो या जीरो से बड़ी, less than infinity. It implies बच्चों की फंक्शन क्या हो जाएगा, It is 0 to, अगर आप बहुत ध्यान से देखो तो इसकी रेंज क्या होगा, 0 टू इंफिनिटी, ठीक है ना। यहां से पता चलता है बच्चों कि फंक्शन की मिनिमम वैल्यू कितनी होगी बच्चों, फंक्शन की मिनिमम वैल्यू कितनी होगी बच्चों, 0। और फंक्शन का मैक्सिमम वैल्यू तो एग्जिस्ट ही नहीं करेगा, वो इंफिनिटी है और इंफिनिटी एक रियल नंबर नहीं होता, तो इसलिए f max will not exist, do not exist. हालांकि हमारे से क्वेश्चन में एफ मीन और एफ मैक्स ही पूछा गया था, हमारे से क्वेश्चन में एफ मीन और एफ मैक्स ही पूछा गया था। अगर हमें चुल्ल है या हम चाहते हैं कि भैया हमको क्या निकालना है, मैक्सिमा और या मिनिमा निकालना है, तो हम कॉरस्पॉन्डिंग निकाल सकते हैं। कैसे निकाल सकते हैं भैया, आप फंक्शन की वैल्यू रख दो कितनी, 0। तो अगर मॉडुलस x बराबर 0 है तो ऑब्वियसली x की वैल्यू 0 होगी, और यही क्या है, यही मिनिमा है, है ना भैया। x की वो वैल्यू जिसपे f मीन आ जाए उसी को मिनिमा बोलते हैं। और यहां पे जब हमारे पास f max ही एग्जिस्ट नहीं कर रहा तो यहां रख भी नहीं सकते, तो कोई x भी नहीं मिलेगा। तो इसके कॉरस्पॉन्डिंग अगर हम लोग मैक्सिमा की बात करें तो ऐसा x value आएगा ही नहीं, तो do not exist, do not exist, ठीक है बेटा। सो ऐसे using the graph and using the range basic level of maxima minima के क्वेश्चंस आप उनको सॉल्व कर सकते हो। आइए बात करते हैं एक और इंटरेस्टिंग क्वेश्चन पे, और उसके बाद हम लोग शुरुआत करेंगे मैक्सिमम और मिनिमम में भी एक और अमेजिंग कॉन्सेप्ट कि ये एब्सोल्यूट और लोकल मैक्सिमम मिनिमम क्या होता है, है ना। तो एक और क्वेश्चन करेंगे, but students before that please pause the video to note it down, please pause the video to note it down. चलिए जी आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। आप स्टूडेंट्स बहुत ही ध्यान से देखिए, यहां पे भी उसने हमसे क्या पूछा है, हमसे उसने पूछा है find the maximum value of the function and minimum value of the function if any of the function given by fx equal to x, x belongs to 0 to 1, ठीक है। अब स्टूडेंट्स आगे देखते हैं, देखिएगा यूजिंग ग्राफ, ग्राफ सॉल्व करते हैं। सबसे पहले तो बच्चों ग्राफ के साथ हम लोग सॉल्व कर रहे हैं। तो बच्चों एक बात बताओ, ओहो हो बेटा बहुत ध्यान से देखेंगे, फंक्शन क्या है, fx equal to x, domain क्या दे रखी है बच्चों, 0 to 1, ठीक है। अब बच्चों सबसे पहले ग्राफ बनाएंगे। देखिए y equal to x का ग्राफ आप समझते हैं, जब 0 रखोगे तो 0 मिलेगा, जब 1 रखोगे, है ना, 1 थोड़ा सा दूर रख लेता हूं, तो 1 मिलेगा, जब -1 रखोगे, ठीक है, जब -1 रखोगे तो -1 मिलेगा। और इस तरीके से अगर आप देखोगे तो ये हमारा ग्राफ हो गया, है ना। अब अगर बहुत ही ध्यान से देखो बच्चों आप, तो ये ग्राफ बेसिकली 0 से 1 तक ही डिफाइंड है, यानी कि x की वैल्यू मिनिमम 0 हो सकती है और मैक्सिमम 1 हो सकती है। अगर आप बहुत ही ध्यान से देखो बच्चों तो x की वैल्यू 0 के इक्वल नहीं है। सुनो, 0 इंक्लूडेड नहीं है, 0 इंक्लूडेड नहीं है, 0 इंक्लूडेड नहीं है बच्चों, यानी कि फंक्शन में यहां पे ये वैल्यू इंक्लूडेड नहीं है। मुझे फिर से ये ग्राफ बनाना पड़ेगा, मुझे फिर से ये ग्राफ बनाना पड़ेगा, मुझे फिर से ये ग्राफ बनाना पड़ेगा, यानी कि 0 इंक्लूडेड नहीं है। आप समझ रहे हैं मेरी बात? 0 इंक्लूडेड नहीं है, 0 इंक्लूडेड नहीं है। ऐसे ही 1 जो है वो इंक्लूडेड नहीं है, 1 जो है वो इंक्लूडेड नहीं है, ठीक है ना। तो ये फंक्शन का ग्राफ बन गया। अब बेटा बहुत ही ध्यान से समझिएगा, अब क्या मुझे आप इस फंक्शन की मैक्सिमम वैल्यू बता सकते हैं? नहीं बता सकते। आप मुझे इसकी मैक्सिमम वैल्यू नहीं बता सकते। देखिए बच्चों, अगर आप बहुत ही ध्यान से देखेंगे 1, ठीक है ना, और मिनिमम वैल्यू देखिए ये 1 है, है ना, ये 1 है, लेकिन 1 इंक्लूडेड नहीं है भैया, 1 इंक्लूडेड नहीं है। तो ये वाली क्वांटिटी बेसिकली एफ मैक्स की अगर मैं बात करूं तो it is a quantity which is less than 1, which is less than 1 ना भैया, 1 इंक्लूडेड नहीं है, तो 1 इंक्लूडेड नहीं है। आप मेरी बात समझ रहे, ये 1 इंक्लूडेड नहीं है और 1 से छोटे पे, है ना, 1 से छोटे इनफाइनाइट नंबर्स होते हैं। आप मुझे बताओ 1 से जस्ट छोटा क्या बोलोगे? आप बोलोगे सर 0.99, मैं कहूंगा नहीं नहीं 0.999। फिर कोई बच्चा आ जाएगा कि नहीं नहीं इससे भी छोटा ये हो जाएगा, और कोई बच्चा आएगा कहेगा नहीं नहीं इससे भी छोटा ये हो जाएगा। तो 1 से जस्ट छोटे भी इनफाइनाइट नंबर्स होंगे, 1 से जस्ट छोटे भी इनफाइनाइट नंबर्स होंगे। तो ऐसे केस में मैं एफ मैक्सिमम डिफाइन नहीं कर सकता, ऐसे केस में एफ मैक्सिमम डिफाइन नहीं कर सकता। मुझे इतना पता है कि f maximum less than 1 है, लेकिन लेस देन 1 में तो इनफाइनाइट नंबर्स होते हैं, तो लेस देन 1 में इनफाइनाइट नंबर्स होने की वजह से f maximum do not exist. Open interval होने की वजह से, ओपन इंटरवल होने की वजह से मैं मैक्सिमम वैल्यू का पता नहीं लगा सकता।
मैं मैक्सिमम वैल्यू का पता नहीं लगा सकता। सिमिलरली बच्चों अगर मैं बात करूं एफ मिन की, तो देखो जीरो नहीं है, क्योंकि बेसिकली जो स्मॉलेस्ट एक्स है वो जीरो नहीं है। अब जीरो से जस्ट बड़ा नंबर क्या है नहीं बता सकता मैं, जीरो से जस्ट बड़ा नंबर क्या है मैं नहीं बता सकता, इनफाइनाइट नंबर्स हो सकते हैं। ऐसी इधर एफ मिन में जीरो से जस्ट बड़ा नंबर मैं नहीं बता सकता, भैया f min greater than zero है। अब जीरो से जस्ट बड़े इनफाइनाइट नंबर्स होते हैं, इनफाइनाइट नंबर्स होते हैं, तो मैं एफ मिन का कोई आइडिया नहीं बता सकता ओपन इंटरवल होने की वजह से, ओपन इंटरवल होने की वजह से। तो मैं एफ मिन भी क्या कहूंगा, एफ मिन भी do not exist. तो ध्यान रहे जब भी ओपन इंटरवल का केस होगा तब तब हम लोग मैक्सिमम और मिनिमम नहीं डिफाइन कर पाएंगे, ठीक है। सिमिलरली बच्चों अगर इस क्वेश्चन को हम लोग यूजिंग रेंज सॉल्व कर दें, अगर बच्चों हम लोग इसी क्वेश्चन को यूजिंग रेंज सॉल्व कर दें, यूजिंग रेंज सॉल्व कर लें बच्चों, यूजिंग रेंज सॉल्व कर लें बच्चों, यूजिंग रेंज। अब बच्चों बहुत ही ध्यान से समझेंगे, यूजिंग रेंज। अब क्या होगा बच्चों, देखिए फंक्शन क्या है, x के इक्वल है, और x की वैल्यू किससे बिलोंग कर रही है, ओपन इंटरवल 0 to 1। अच्छा अब बच्चों बहुत ही ध्यान से समझिएगा, इसका मतलब क्या है, x की वैल्यू 0 से बड़ी है और 1 से छोटी है, ना 0 इंक्लूडेड है ना 1 इंक्लूडेड है, और x क्या है, x ही तो fx के इक्वल है, तो it implies fx की वैल्यू क्या हुई, 0 से बड़ी और लेस देन 1। इसका मतलब fx की वैल्यू क्या हुई बच्चों, it will belongs to open interval 0 to 1। अब क्योंकि आपके पास fx की वैल्यू बिलोंग कर रही है ओपन इंटरवल 0 to 1, तो क्या आप ऐसा कह सकते हैं कि f minimum 0 होगा? नहीं, 0 इंक्लूडेड नहीं है इस इंटरवल में, 0 से जस्ट बड़ा नंबर होगा, लेकिन मैं बता नहीं सकता कौन सा जस्ट बड़ा नंबर होगा, 0 से जस्ट बड़े इनफाइनाइट होते हैं। तो ऐसे ओपन इंटरवल के केस में क्योंकि 0 इंक्लूडेड नहीं है तो ये f मिन नहीं हो सकता। यहां पे हम लोग बोलेंगे f min we can not say, यानी कि do not exist. Clear है बच्चों, है ना, क्योंकि ओपन इंटरवल है, है ना, it can not be equal to 0। और एफ मैक्स भी बच्चों यहां पे 1 होने की वजह से, 1 होने की वजह से, क्योंकि 1 इंक्लूडेड नहीं है तो हम बता नहीं सकते। यहां पे इसका मतलब क्या है, 1 से जस्ट छोटा नंबर, और 1 से जस्ट छोटे इनफाइनाइट नंबर्स होते हैं, सो एफ मैक्स भी do not exist. तो ऐसे में बच्चों मैं आपको, आप इसको नोट कर लीजिए, please pause the video to note it down. ऐसे में मैं आपको कुछ बातें लिखवाना चाहता हूं, यानी कि रेंज के माध्यम से समझो। अगर कभी फंक्शन की रेंज जो है, let's say, देखिएगा बच्चों, अगर कभी आपके पास चार सिनेरियो हैं, f x belongs to let's say 0 to 1, यहां पे एफ मिन आपका 0 हो जाएगा, एफ मैक्स आपका 1 हो जाएगा। लेकिन अगर आप f x belongs to close interval 0 to open interval 1, ठीक है ना, है ना, तो आप क्या कहोगे भैया, एफ मिन तो 0 है क्योंकि ये वैल्यू 0 क्या है, इंक्लूडेड है, बट एफ मैक्स आप नहीं बता सकते, do not exist, क्योंकि ओपन इंटरवल है, है ना, 1 इंक्लूडेड नहीं है, 1 से जस्ट छोटी वैल्यू लेनी पड़ेगी, बट 1 से छोटी इनफाइनाइट वैल्यूज होती है, we can not से कौन सी वैल्यू होगी। ऐसी बच्चों अगर एफ एक्स बिलोंग्स टू, अगर आपका ओपन 0 टू क्लोज 1 है तो अब हम लोग एफ मिन नहीं बता सकते, f min do not exist, ठीक है ना, f min do not exist, but f max बता देंगे, एफ मैक्स बता देंगे, कितना हो जाएगा एफ मैक्स, 1 हो जाएगा क्योंकि वो इंक्लूडेड है। और अगर हमारे पास ओपन इंटरवल 0 टू 1 है रेंज, तो हमारे पास ना तो हम एफ मिन बता सकते, एफ मिन भी do not exist और एफ मैक्स भी do not exist होगा बच्चों। चेक कर लो, चेक कर लो बच्चों, चेक कर लो। क्लियर है बच्चों? Is it clear to everyone? Check कर लो, क्लियर है? तो ऐसे करके हमें इस चीज को समझना है, ठीक है ना, क्लियर है? तो यहां पे हमने इसको बता भी दिया। तो ये तो था basically using the graph and using the range of the function हम लोग maximum and minimum value of the function कैसे निकालते हैं। अब स्टूडेंट्स बहुत ही इंपॉर्टेंट एक बात सीखने की है कि एब्सोल्यूट मैक्सिमम और लोकल मैक्सिमम, ये दो तरह के मैक्सिमम होते हैं, हमें इनको समझना पड़ेगा। अब दो तरह के मैक्सिमम है तो दो तरह के मैक्सिमा भी होंगे। तो आइए समझते हैं एब्सोल्यूट और लोकल मैक्सिमा मिनिमा क्या कहता है। एक फिगर है, उस फिगर के माध्यम से समझेंगे, उस फिगर के माध्यम से कॉन्सेप्ट को समझेंगे, एंड then वो कॉन्सेप्ट हमें आगे की डायरेक्शन देगा कि हमें और क्या पढ़ना है, और जब आगे की डायरेक्शन मिलेगी कि क्या पढ़ना है तो उस चीज को पढ़ेंगे और फिर फर्दर उस पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट पे क्वेश्चंस भी करेंगे। But before that students, please pause the video, note it down. चलिए स्टूडेंट्स, अब हम लोग पढ़ेंगे बच्चों लोकल मैक्सिमा या मिनिमा है ना, local maxima minima, local maxima minima versus absolute maxima minima, absolute maxima minima, ठीक है। सो बेसिकली टॉपिक का नाम क्योंकि मैक्सिमा मिनिमा है, तो फाइनली अब हम लोगों ने जो प्रायोरिटी है वो मैक्सिमा मिनिमा को देना शुरू कर दिया रादर देन मैक्सिमम और मिनिमम को, है ना। बाकी हमने आपको दोनों के बीच में डिफरेंस बताया ही है। अब स्टूडेंट्स बहुत ही ध्यान से समझते हैं बच्चों, बहुत ही ध्यान से समझेंगे, ठीक है ना। जो चीज मैं आपको बताना चाह रहा हूं उसको जरा बहुत ही गौर से देखेंगे, ठीक है बेटा। आप बहुत ही ध्यान से देखेंगे, ये आपका वाई एक्सिस, ये आपका एक्स एक्सिस, ठीक है, और हम लोग कुछ ऐसा करके चलते हैं, ठीक है। This is a graph, ठीक है ना। अब how this graph obtained, तो this is basically showing up the amplitude is continuously decreasing. तो जैसे किसी के तेज से चाटा मारा है ना, बहुत तेज से, तो झंझनाहट क्या होती है ना, एकदम से तेज से होती है, फिर धीरे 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 कम हो जाती है। तो एम्पलीट्यूड ऑफ the झंझनाहट जो है is continuously decreasing. Damped oscillation है ना, रिकॉइल, वो क्या बोलते हैं, basically the vibration after firing a bullet, है ना। तो उसके बाद भी जो गन होती है वो भी इसी तरीके से धीरे धीरे उसका वाइब्रेशन कम होता है ना। तो खैर ग्राफ से लेना देना नहीं है, बात है कि इस ग्राफ में पर्टिकुलरली अगर हम लोग देखें, so let's say this is any graph y equal to f x, है ना, कुछ भी ग्राफ है ये। अब अगर आप बहुत ही ध्यान से देखो तो ये ग्राफ लेट से हम किस इंटरवल में स्टडी कर रहे हैं, किस इंटरवल में स्टडी कर रहे हैं, लेट से ये वाला इंटरवल हम लोग स्टडी कर रहे हैं ना, ए से लेके बी तक, ए से लेके बी तक, ठीक है ना। ये हम लोग ए से लेके बी तक स्टडी कर रहे हैं। अब एक चीज समझते हैं बच्चों ना, एक चीज समझते हैं इस पूरे ग्राफ के अंदर, है ना, देखो मैं वर्ड यूज कर रहा हूं, पूरा पूरा ग्राफ है ना, संपूर्ण ग्राफ। इस पूरे ग्राफ के अंदर सबसे ज्यादा मैक्सिमम वैल्यू कहां पे है फंक्शन की? तो आप बोलोगे सर यहां पे है। इस पूरे ग्राफ है ना, पूरे इंटरवल में देखो, ए से लेकर बी तक देखो, सबसे ज्यादा वैल्यू फंक्शन की कहां है, सबसे ज्यादा वैल्यू फंक्शन की कहां है, यहां पे, ए पॉइंट।
ए पॉइंट पे सबसे ज्यादा वैल्यू है। लेकिन अगर आप देखो तो हमने क्या रेफरेंस लिया, हमने पूरा इंटरवल को स्टडी किया, हमने पूरा इंटरवल को स्टडी किया, तो पूरा यानी कि संपूर्ण इंटरवल में, संपूर्ण डोमेन में, संपूर्ण डोमेन में मैक्सिमम वैल्यू क्या है, यानी कि पूरे के पूरे इंटरवल में ग्राफ की सबसे ज्यादा वैल्यू यहां पे है। तो ये संपूर्ण मैक्सिमा है, ये संपूर्ण मैक्सिमा है, है ना, ठीक है भैया, ये संपूर्ण मैक्सिमा है, संपूर्ण मैक्सिमम है। तो अगर आप बहुत ही ध्यान से देखो तो संपूर्ण के लिए हमने वर्ड यूज किया एब्सोल्यूट, है ना। So this is your absolute maximum value, absolute maximum. Absolute maximum क्यों है? क्योंकि हमने एंटायर डोमेन में देखा भाई फंक्शन सबसे ज्यादा वैल्यू कहां पे अचीव कर रहा है, यहां पे अचीव कर रहा है। तो एब्सोल्यूट मैक्सिमम कहां है, यहां पे। और जिस पॉइंट पे एब्सोल्यूट मैक्सिमम आया है उस पॉइंट को हम क्या बोलेंगे, उस पॉइंट को हम लोग क्या बोलेंगे, एब्सोल्यूट मैक्सिमा। जिस पॉइंट पे मैक्सिमम वैल्यू आई है, जिस पॉइंट पे एब्सोल्यूट मैक्सिमम वैल्यू आई है, उसको बोलेंगे एब्सोल्यूट मैक्सिमा। अब फिर से देखते हैं, पूरे के पूरे ग्राफ में, संपूर्ण ग्राफ में फंक्शन की सबसे ज्यादा मिनिमम वैल्यू कहां आई है, यहां पे आई है, यानी कि इससे नीचे फंक्शन की वैल्यू नहीं जा रही है। अगर आप बहुत ही ध्यान से देखेंगे तो ये क्या है भैया, आपका एफ मिनिमम। और ये कैसा एफ मिनिमम है, संपूर्ण मिनिमम, संपूर्ण मिनिमम है ये ना। पूरे के पूरे इंटरवल में अगर आप देखो, पूरे के पूरे एंटायर डोमेन में देखो तो इससे नीचे फंक्शन की मिनिमम वैल्यू नहीं जा रही है। तो this is absolute minimum value, this is absolute minimum value, ठीक है, राइट है। और ये जिस पॉइंट पे एब्सोल्यूट मिनिमम आ रहा है उस पॉइंट को बोलते हैं हम लोग एब्सोल्यूट मिनिमा, उसको बोलते हैं हम लोग एब्सोल्यूट मिनिमा, ठीक है, ठीक है, क्लियर है बच्चों। अब स्टूडेंट्स थोड़ा सा गौर करें जरा इस बात पे। यहां पे अगर इस पॉइंट पे थोड़ी सी मैं बात करूं, ठीक है ना, इस पॉइंट पे, जिस पॉइंट पे मैंने यहां पे बिंदु लगाया है, इसको गौर से देखिए, इसको गौर से देखिए। और मैं आपको एक इसके आसपास का एरिया ब्लॉक करके दे रहा हूं, है ना, इसके आसपास का एरिया ब्लॉक करके दे रहा हूं। लेट से मैंने ये एरिया आपको ब्लॉक करके दे दिया। अब क्या इस ब्लॉक के अंदर को अगर देखें आप, इसके ब्लॉक के अंदर देखें अगर आप, तो क्या फंक्शन यहां पे मैक्सिमम वैल्यू अटेन कर रहा है? क्या फंक्शन यहां पे मैक्सिमम वैल्यू अटेन कर रहा है? मतलब मैं एंटायर डोमेन की बात नहीं कर रहा हूं, एक छोटे से इंटरवल की बात कर रहा हूं कि इस पर्टिकुलर इंटरवल में देखा जाए तो फंक्शन यहां पे मैक्सिमम वैल्यू अटेन कर रहा है।
लेकिन ये मैक्सिमम वैल्यू किसके कंपैरिजन में है? देखो मैक्सिमम और मिनिमम कंपैरिजन का गेम है। मैं अमीर हूं, है ना, अंबानी से या तुमसे, क्वेश्चन है। तुम अमीर हो अंबानी से या मुझसे, क्वेश्चन है। तो मैक्सिमम और मिनिमम कंपैरिजन का गेम है। तो मैक्सिमम है ये यहां पे किसके कंपैरिजन में? अपने आसपास की वैल्यू के कंपैरिजन में, अपने आसपास की वैल्यू के कंपैरिजन में, अपने आसपास के वैल्यू के कंपैरिजन में, ठीक है ना। तो यानी कि यहां पे हमारे को क्या मिल गया? आसपास। आसपास के लिए करेक्ट वर्ड क्या रहेगा? आसपास के लिए करेक्ट वर्ड, भाई मेरे आसपास का 5 किलोमीटर का एरिया क्या बनाता है? लोकल, है ना, लोकल। आसपास को क्या बोलते हैं? लोकल। तो यानी कि यहां पे हमारे को क्या मिल गया भैया? एक लोकल मैक्सिमम वैल्यू मिल गई। Let's say ये पॉइंट मैंने सी बोल दिया, है ना, let's say ये मैंने क्या बोल दिया भैया? सी बोल दिया, ठीक है ना। तो ये क्या हुआ हमारे पास? एक लोकल मैक्सिमा हुआ, लोकल मैक्सिमा हुआ, क्योंकि इस पॉइंट पे जो फंक्शन की मैक्सिमम वैल्यू मिल रही है वो किसके कंपैरिजन में मिल रही है? आसपास की वैल्यू के कंपैरिजन में। तो ये लोकल मैक्सिमम वैल्यू हुई। क्या हुई भैया? ये लोकल एफ मैक्स हुआ, ये लोकल एफ मैक्स हुआ, ये लोकल एफ मैक्स हुआ, ठीक है ना। तो एब्सोल्यूट मैक्सिमम और लोकल मैक्सिमम में डिफरेंस आपको समझ में पता चला भैया। लोकल मैक्सिमम और absolute maximum, absolute maximum entire interval में सबसे बड़ा होता है, लोकल मैक्सिमम अपने ही छोटे से लोकल एरिया में मैक्सिमम होता है। क्लियर है बच्चों? अच्छा, अब आप कहेंगे कि सर ऐसे तो बहुत सारे हैं, ऐसे तो बहुत सारे हैं सर, है ना। सर इसका मतलब अगर आप इस एरिया को स्टडी करने लग जाओ, अगर सर आप इस एरिया को स्टडी करने लग जाओ तो सर यहां पे भी फंक्शन जो है अपने आसपास के वैल्यूज से सबसे ज्यादा है, यानी कि यहां पे भी आपको एक फंक्शन की मैक्सिमम वैल्यू मिल जाएगी। तो ये दूसरा लोकल मैक्सिमम हो गया है। हाँ, एक पर्टिकुलर इंटरवल में कितने भी सारे लोकल मैक्सिमम मिनिमम हो सकते हैं, बट सिर्फ एक एब्सोल्यूट मैक्सिमम होगा। तो अगर यहां की बात करें तो मान लीजिए इस पर्टिकुलर इंटरवल की बात करें तो let's say यहां पे हम लोग इसको C1 बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं? C1 बोल देते हैं, इसको C2 बोल देते हैं। तो ये क्या हुआ? लोकल, ये भी क्या हुआ बच्चों? लोकल मैक्सिमा, है ना। तो यानी कि ये लोकल मैक्सिमा C1 है, ये लोकल मैक्सिमा C2 है। ऐसी यहां पे अब आपको इसके कॉरस्पॉन्डिंग भी एक और लोकल मैक्सिमा मिल गया, लोकल मैक्सिमम वैल्यू एक और मिल गई, लोकल मैक्सिमम। लोकल मैक्सिमम कितनी सारी हो सकती है? कितनी भी सारी हो सकती है, बट एब्सोल्यूट मैक्सिमम सिर्फ एक रहेगा। तो लोकल मैक्सिमम हमें यहां पे भी मिल गया है बच्चों। क्लियर है क्या? ये लोकल मैक्सिमा इस लोकल मैक्सिमा से ज्यादा है, ठीक है।
लेकिन ये लोकल मैक्सिमा इस लोकल मैक्सिमा से छोटा है, ठीक है। तो ऐसे कंपेयर भी कर सकते हैं, तो ये भी लोकल एफ मैक्स हुआ, ठीक है, क्लियर है। अब स्टूडेंट्स अगर आप बहुत ही ध्यान से देखेंगे तो, अब अगर आप बहुत ही ध्यान से देखेंगे तो ये पर्टेनिंग टू C1 था, ये पर्टेनिंग टू C2 है। मतलब ये कौन से वाला लोकल मैक्सिमम है जो C1 दे रहा है, ये कौन से वाला लोकल मैक्सिमम है जो C2 दे रहा है, ठीक है ना, जो C2 दे रहा है, ठीक है ना, क्लियर है क्या? इसको सही तरीके से डिनोट करें क्या? इसको सही तरीके से डिनोट करते हैं, यहां पे लिखते हैं local maximum FC2, है ना, और यहां पे लिखते हैं local maximum FC1, local maximum FC1, FC1, ठीक है, क्लियर है बच्चों। अब स्टूडेंट्स आप लोग कहेंगे कि सर जी इसको भी स्टडी करो, सर जी अगर आप बहुत ही ध्यान से देखोगे तो ये भी अपने आसपास वाले से सबसे ज्यादा गरीब है, यानी कि F minimum आएगा। यहां पे आसपास से तो सबसे ज्यादा छोटी वैल्यू है, तो this is your F minimum. और ये क्या है? ये लोकल मिनिमम वैल्यू है, लोकल मिनिमम वैल्यू है। तो लेट से जिस पॉइंट पे ये मिनिमम वैल्यू आ रही है उसको हमने C3 बोल दिया, तो ये क्या हुआ हमारा लोकल मिनिमा हुआ है, लोकल मिनिमा हुआ है, ठीक है, क्लियर है क्या बच्चों, क्लियर है क्या? सिमिलरली बच्चों अगर हम लोग, तो यहां पे हम लोग क्या लिख सकते हैं, हम लोग यहाँ क्या लिख सकते हैं कि भैया ये वाली जो वैल्यू होगी हमारी वो कितनी है, it is local minimum FC3 हो गया, ठीक है जी, क्लियर है। और अब स्टूडेंट्स इस वाले लोकल को भी जरा स्टडी कर लो आप लोग, तो यहां पे आप देखेंगे, यहां पे आप देखेंगे कि इस पॉइंट पे फंक्शन सबसे मिनिमम वैल्यू दे रहा है in comparison with the other values, है ना, तो ये भी एक लोकल मिनिमम वैल्यू हुई है। और स्टूडेंट्स बहुत ही ध्यान से देखेंगे जिस पॉइंट पे लेट से ये हमारे पास लोकल मिनिमम वैल्यू आ रही है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, लोकल मिनिमा बोलते हैं बच्चों, लोकल मिनिमा बोलते हैं। और इसके पर्टेनिंग जो वैल्यू हमें मिलेगी, यानी कि ये जो वैल्यू हमें मिलेगी बच्चों, बहुत ही ध्यान से देखेंगे बच्चों, जो वैल्यू हमें मिलेगी यानी कि FC4 है ना, FC4, ये भी हमारे पास क्या हुई, एक लोकल मिनिमम वैल्यू हुई, ठीक है बच्चों, क्लियर है क्या? तो आप सभी को absolute maximum, absolute maxima, absolute minimum, absolute minima, local maximum, local maxima, है ना, local maxima, local minimum, local minima, इसका गेम समझ में आ गया क्या? गेम समझ में आ गया क्या बच्चों? Very good. अब बच्चों बहुत ही ध्यान से समझेंगे, बहुत ही ध्यान से समझेंगे। मैं यहां पे कुछ बातें नोट करना चाहता हूं, बट पहले आप इसको नोट करें ना, पहले pause the video to note it down, पहले pause the video to note it down, pause the video to note it down. तो स्टूडेंट्स ये क्लियर हो गया आपको। चलिए अब स्टूडेंट्स एक इसी ग्राफ के अंदर बहुत ही प्यारी सी ऑब्जर्वेशन, तो हमने क्या किया, वही सेम ग्राफ यहां पे लिख दिया, प्यारी सी ऑब्जर्वेशन हम लोग देख रहे हैं। तो स्टूडेंट्स हमने एक चीज ऑब्जर्व करी है बेसिकली, चाहे मैक्सिमा हो चाहे मिनिमा हो, हमने कुछ इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशंस नोट करी है। क्या नोट करी है बच्चों? सबसे पहले हमने देखा है कि यार जहां जहां पे लोकल मैक्सिमा या लोकल मिनिमा आ रहे हैं, यानी कि जहां जहां पे लोकल मैक्सिमा या लोकल मिनिमा आ रहे हैं, उन पॉइंट्स पे अगर हम लोग टेंजेंट ड्रॉ करें तो वो एक्स एक्सिस के पैरेलल होंगी। यानी कि टेंजेंट अगर हम ड्रॉ करें तो एक्स एक्सिस के पैरेलल होंगी। अब टेंजेंट ड्रॉ कर रहे हैं और टेंजेंट एक्स एक्सिस के पैरेलल है, तो टेंजेंट का स्लोप जीरो हुआ, टेंजेंट का स्लोप जीरो हुआ, टेंजेंट का स्लोप जीरो हुआ, और टेंजेंट का स्लोप ही क्या होता है, डेरिवेटिव होता है। तो टेक्निकली इन सभी पॉइंट्स पे f dash x क्या है, जीरो है। इन सभी पॉइंट्स पे जहां जहां पे लोकल मैक्सिमा और मिनिमा आ रहे हैं, उन सभी पॉइंट्स पे f dash x zero आ रहे हैं आपके। अगर आप बहुत ही ध्यान से देखेंगे उन सभी पॉइंट्स पे f dash x आपके जीरो आ रहे हैं। भैया टेंजेंट का स्लोप जीरो है तो इसका मतलब डेरिवेटिव जीरो है उन पॉइंट्स पे, यानी कि फंक्शन का डेरिवेटिव जीरो आ रहा है। अब जिन पॉइंट्स पे फंक्शन का डेरिवेटिव जीरो आता है उनको हम लोग क्या बोलते हैं, क्रिटिकल पॉइंट्स। समझेंगे सबसे पहले क्रिटिकल पॉइंट्स क्या है बच्चों। क्रिटिकल पॉइंट्स वो पॉइंट्स होते हैं, यानी कि वो एक्स वैल्यू होती है जहां पे f dash x या तो जीरो हो जाए या फंक्शन not differentiable होता है। भैया या तो फंक्शन डिफरेंशिएबल ही ना हो उस पॉइंट पे, या फंक्शन का डेरिवेटिव जीरो हो। ऐसे एक्स वैल्यूज जहां पे फंक्शन का डेरिवेटिव या तो जीरो हो या फंक्शन not differentiable हो। तो हमारे केस में क्या काम कर रहा है, हमारे केस में फंक्शन का डेरिवेटिव क्या है, जीरो है, फंक्शन का डेरिवेटिव जीरो है। तो बेसिकली हमने यहां पे क्या कहा, हमने कहा कि यानी कि यार ये सभी पॉइंट्स क्या हुए, ये C1, C2, C3, C4 क्या हुए, it implies यहां पे क्योंकि फंक्शन का डेरिवेटिव जीरो हो रहा है तो इसका मतलब C1, C2, C3, C4 ये सब क्या हुए, हमारे क्रिटिकल पॉइंट्स हुए, क्रिटिकल पॉइंट्स हुए। क्यों? क्योंकि इन पे फंक्शन का डेरिवेटिव क्या हो रहा है, जीरो है, इन पे टेंजेंट की स्लोप क्या है, है ना, जीरो है, tangent parallel to x axis है, ठीक है। तो हमने एक चीज नोटिस करी कि लोकल मैक्सिमा या मिनिमा, लोकल मैक्सिमा या मिनिमा कहां पे आएगा? Always occur at critical points, critical points, यानी कि ऐसे पॉइंट्स जहां पे एफ डैश एक्स क्या हो गया, जीरो हो गया, ठीक है। दूसरा हमने क्या नोटिस किया, दूसरा हमने क्या नोटिस किया बच्चों कि भैया जो एब्सोल्यूट मैक्सिमा मिनिमा है, है ना, जैसे अगर आप देखो तो ये एब्सोल्यूट मिनिमा है, ये एब्सोल्यूट मिनिमा है, एब्सोल्यूट मिनिमा है, ये क्या है आपका, ये आपका एब्सोल्यूट मैक्सिमा है, ये आपका एब्सोल्यूट मैक्सिमा है, ठीक है, ये आपका क्या है, एब्सोल्यूट मैक्सिमा है। तो हमने दूसरा क्या ऑब्जर्व किया कि जो एब्सोल्यूट मैक्सिमा मिनिमा है, एब्सोल्यूट मैक्सिमा मिनिमा है, वो कहां पे आ रहा है, एंड पॉइंट्स पे, है ना, occurring at end points, at end points, at end points, ठीक है ना। एब्सोल्यूट मैक्सिमा मिनिमा कहां हो रहा है, वो कहां कर रहे हैं, एंड पॉइंट्स पे अकर कर रहे हैं। बट ये बात 100% ट्रू नहीं है। जैसे फॉर एग्जांपल मान लीजिए मैं अभी इस ग्राफ को कट कर दूं और ये ए पॉइंट में यहां ले जाऊं, कहां ले जाऊं, यहां ले जाऊं। ऐसी मैं इस ग्राफ को इधर भी थोड़ा सा कट कर दूं और मैं कहां ले जाऊं, यहां ले जाऊं, ठीक है। मतलब ये बी यहां से हटके यहां आ गया और ए यहां से हटके यहां आ गया। अब अगर आप देखोगे तो यही आपका क्या हो जाएगा, यही आपका एब्सोल्यूट मैक्सिमम हो जाएगा, यही आपका एब्सोल्यूट मैक्सिमम हो जाएगा, यही आपका एब्सोल्यूट मैक्सिमम हो जाएगा। यानी कि ये जो लोकल मैक्सिमा है यही आपका एब्सोल्यूट मैक्सिमा भी हो जाएगा, एब्सोल्यूट मैक्सिमा भी हो जाएगा। In this case also C4 पे आपका, सॉरी C3 पे आपका एब्सोल्यूट मिनिमम भी आ रहा है। यानी कि अगर आप बहुत ध्यान से देखेंगे तो अब ये F minimum यहां ना आके FC3 पे आपका क्या हो रहा है बच्चों, बहुत ध्यान से देखेंगे, बहुत ध्यान से देखेंगे। <clears throat> अगर आप इस पॉइंट पे देखेंगे आप अपना, तो आपका जो लोकल मिनिमम है, लोकल मिनिमम है वही आपका क्या हो जाएगा, एब्सोल्यूट मिनिमम भी हो जाएगा, ठीक है ना, यहां से ये खत्म हो जाएगा, यहां से ये खत्म हो जाएगा। तो इसका मतलब एब्सोल्यूट मैक्सिमा और मिनिमा कहां पे हो सकता है? एंड पॉइंट्स पे भी हो सकता है और क्रिटिकल पॉइंट्स पे भी आ सकता है। क्योंकि अब अगर आप बहुत ध्यान से देखें तो अब आपको जो एब्सोल्यूट मैक्सिमा या एब्सोल्यूट मिनिमा मिल रहा है, है ना, एब्सोल्यूट मिनिमा जो आपको मिल रहा है वो कहां मिल रहा है? क्रिटिकल पॉइंट्स पे मिल रहा है, क्रिटिकल पॉइंट्स पे मिल रहा है। तो हमने कहा कि भैया लोकल मैक्सिमा मिनिमा तो हमेशा ही क्रिटिकल पॉइंट्स पे आएंगे, जबकि absolute maxima minima critical points पे भी आ सकते हैं और एंड पॉइंट्स पे भी आ सकते हैं। तो ये बहुत ही प्यारी सी जानकारी आप नोट करिएगा। अब स्टूडेंट्स, अब हमारे पास क्वेश्चंस आएंगे, बट उन क्वेश्चंस में हमसे वो लोकल मैक्सिमा मिनिमा के बारे में पूछेगा, मैक्सिमा मिनिमा के बारे में पूछेगा, एब्सोल्यूट मैक्सिमा मिनिमा के बारे में पूछेगा। उसके लिए हमें कुछ टूल्स की जरूरत है। कुछ टूल्स की क्या जरूरत है हमें? उसके लिए फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट और सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट की जरूरत है। तो आइए बहुत ही सिंप्लिसिटी के साथ फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट और सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट पढ़ते हैं, एंड then उसके बाद हम लोग क्वेश्चंस के धूमधड़ाम शुरू कर सकते हैं। But before that students, please pause the video to note it down, please pause the video to note it down. Very good बच्चों, वेरी गुड। चलिए बच्चों, अब जो बहुत ही ध्यान से देखेंगे, बहुत ही ध्यान से देखेंगे बच्चों, एक बात समझिए, बहुत ही ध्यान से एक बात समझिए। एक बात तो पक्की है, एक बात तो पक्की है, क्या पक्की है? कि हमने ये चीज तो नोटिस कर ली यार, ये चीज तो हमने नोटिस कर ली, क्या? कि भैया लोकल मैक्सिमा मिनिमा आते तो क्रिटिकल पॉइंट पे, ठीक है। अब हमेशा हमें फंक्शन का ग्राफ तो मिलेगा नहीं, क्या हमें हर क्वेश्चन में फंक्शन का ग्राफ मिलेगा? नहीं मिलेगा। यानी कि हमें ग्राफ के अलावा भी सॉल्व करना आना चाहिए। तो मैं ग्राफ के अलावा कैसे सॉल्व करूं, यानी कि how to find local maximum या local maxima and minima, how to find local maxima and minima. अब बहुत ही ध्यान से समझेंगे बच्चों, ये लोकल मैक्सिमा मिनिमा जब हमें ग्राफ नहीं दिया है, ग्राफ नहीं दिया है तो कैसे निकालते हैं? देखो, जब हमें ग्राफ नहीं देगा तो हमें कभी तो लोकल मैक्सिमा मिनिमा निकालना पड़ेगा ना मैथमेटिकल टूल से। तो उसके लिए मैथमेटिकल टूल है, सबसे पहला टूल है फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट। देखिए, first derivative test, first derivative test, मैं आपको बताऊंगा कि टेस्ट वर्ड यूज क्यों किया गया है, ये टेस्ट वर्ड यूज क्यों किया गया है। बेसिकली लोकल मैक्सिमम निकालने के लिए, लोकल मैक्सिमम मिनिमा निकालने के लिए सबसे पहला मेथड है हमारे पास फर्स्ट डेरिवेटिव मेथड। लेकिन फर्स्ट डेरिवेटिव मेथड ना लिख के हमने फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट लिखा है, उसके पीछे रीजन बताऊंगा क्यों है टेस्ट, क्यों लिखते हैं। तो देखिए, सबसे पहले इस स्टेप में क्या करते हैं बच्चों हम लोग, सबसे पहले इस स्टेप में हम लोग क्या करते हैं बच्चों, इस स्टेप में सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं बच्चों, बहुत ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले हमें यह पता है कि लोकल मैक्सिमा मिनिमा कहां आता है, क्रिटिकल पॉइंट्स पे आता है। हमें पता है कि लोकल मैक्सिमा मिनिमा कहां आता है, क्रिटिकल पॉइंट्स पे आता है, यानी कि वहां पे फंक्शन का डेरिवेटिव जीरो होता है, वहां पे फंक्शन का डेरिवेटिव जीरो होता है, है ना। तो सबसे पहले हम लोग फंक्शन के डेरिवेटिव को जीरो करके, फंक्शन के डेरिवेटिव को जीरो करके इन पॉइंट्स को निकाल लेते हैं, हम इन पॉइंट्स को निकाल लेते हैं। यानी कि हमारा सबसे पहला स्टेप क्या है, हम फंक्शन का डेरिवेटिव को जीरो करते हैं और इससे हमें कुछ क्रिटिकल पॉइंट्स मिलते हैं, C1, C2, C3, let's say, है ना, कुछ क्रिटिकल पॉइंट्स मिलते हैं। कितने भी मिल सकते हैं, एक भी मिल सकता है, दो भी मिल सकता है, तीन भी मिल सकते हैं, चार भी मिल सकते हैं। और हमें फंक्शन का ग्राफ नहीं पता है, हमें पता ही नहीं है, हमें फंक्शन का ग्राफ बिल्कुल भी नहीं पता है, ठीक है। तो लेकिन हमें अगर ग्राफ पता भी होता तब भी सबसे पहले हम क्रिटिकल पॉइंट ही ढूंढते ना। तो हमने क्या करा, बिना ग्राफ होते हुए भी हमने पहले क्या करा, फंक्शन के डेरिवेटिव को जीरो रख के हमने क्रिटिकल पॉइंट निकाला। अब हमने दिमाग लगाया, अब हमने दिमाग लगाया स्टेप नंबर 2। अब देखो, इसी की वजह से इसे टेस्ट बोलते हैं, इसी की वजह से हम लोग इसको टेस्ट बोलते हैं। अब हम लोग हर क्रिटिकल पॉइंट को टेस्ट करेंगे यूजिंग the first derivative. तो अब हम लोग हर क्रिटिकल पॉइंट का क्या करेंगे, टेस्ट करेंगे। यानी कि एक क्रिटिकल पॉइंट हमने उठाया C1, अब हम इसका टेस्ट कर रहे हैं, हम इसका टेस्ट कर रहे हैं, फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट कर रहे हैं। हमने C1 के लेफ्ट में फंक्शन के डेरिवेटिव का साइन निकाला, यानी कि f dash x का साइन निकाला। मान लो फंक्शन के डेरिवेटिव का साइन यहां पे लेफ्ट में पॉजिटिव है और यहां पे f dash x का जो साइन है वो नेगेटिव है। C1 के लेफ्ट में f dash x का साइन पॉजिटिव है, C1 के राइट में f dash x का साइन नेगेटिव है। तो कुछ लोग रटवा देते हैं कि अच्छा अगर ऐसा है तो ये होगा, नहीं रटनेंगे नहीं, रटेंगे नहीं, सिंपल है भैया। अगर f dash x का, बहुत ध्यान से देखेंगे बच्चों, बहुत ध्यान से देखेंगे बच्चों, अगर f dash x का साइन पॉजिटिव है तो इसका मतलब जो स्लोप है टेंजेंट का वो एक्स एक्सिस के साथ एक्यूट एंगल बना रहा होगा, एक्यूट एंगल बना रहा होगा, यानी कि टेंजेंट का स्लोप कुछ ऐसा होगा, टेंजेंट का स्लोप कुछ ऐसा होगा। और f dash x अगर नेगेटिव है तो टेंजेंट का स्लोप ऑब्ट्यूस एंगल बना रहा होगा, है ना, एक्स एक्सिस के साथ। यानी कि ये टेंजेंट्स हैं, ये टेंजेंट्स हैं। अगर ये टेंजेंट्स हैं तो ग्राफ कैसा होगा, टेंजेंट्स ऐसी हैं तो ग्राफ ऐसा होगा, और टेंजेंट्स ऐसी है ग्राफ ऐसा है तो इस पॉइंट पे क्या मिलेगा, मैक्सिमम मिलेगा कि नहीं मिलेगा, चेक कर लो। अगर इस पॉइंट पे मैक्सिमम मिलेगा तो इसका मतलब क्या है कि ये क्या हुआ हमारे पास, this is point of maxima, यानी कि ये हुआ हमारे पास मैक्सिमा, it is maxima. और क्योंकि ये हम लोग लोकल की बात कर रहे हैं सो हम लोग इसको लोकल मैक्सिमा भी बोल सकते हैं ना, क्योंकि अभी हम लोग C1 के लेफ्ट राइट को स्टडी कर रहे हैं, C1 के लेफ्ट राइट को स्टडी कर रहे हैं। हमने एंटायर इंटरवल की बात नहीं करी, हमने एंटायर इंटरवल की बात नहीं करी, हमने C1 के लेफ्ट और राइट की स्टडी करी है। तो हम इसको लोकल मैक्सिमा भी बोल सकते हैं, हम इसको लोकल मैक्सिमा भी बोल सकते हैं। तो हमने क्या किया, क्रिटिकल पॉइंट निकाल के उसका एक टेस्ट लगाया, फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट, और वहां से हमें पता चला कि ये तो लोकल मैक्सिमा का केस है। तो कुछ लोग ऐसे ना बता के सिंपल बताते हैं बच्चों को सिंपल बताते हैं कि यार ठीक है यार, किसी क्रिटिकल पॉइंट के लेफ्ट में अगर एफ डैश एक्स का साइन पॉजिटिव से नेगेटिव चेंज हो जाए तो इसका मतलब ये लोकल मैक्सिमा है। लेकिन ये तो रटवाने वाली बात हो गई है ना, ये तो रटवाने वाली बात हो गई। क्यों है लोकल मैक्सिमा, मैंने आपको रीजन भी बता दिया है, रीजन भी बता दिया बच्चों, ठीक है। अब देखो हमारे पास क्रिटिकल पॉइंट आया, क्रिटिकल पॉइंट से हमने क्रिटिकल पॉइंट का एनालिसिस किया फर्स्ट डेरिवेटिव से और इसको लोकल मैक्सिमा घोषित कर दिया है। अब बच्चों क्योंकि हमारे पास ग्राफ तो है ही नहीं, तो हम लोग अदर क्रिटिकल पॉइंट्स का भी तो एनालिसिस करेंगे ना, हम लोग अदर क्रिटिकल पॉइंट्स का भी तो एनालिसिस करेंगे। तो अब हम लोग अदर क्रिटिकल पॉइंट्स का भी एनालिसिस करेंगे, ठीक है। देखिएगा बच्चों, बहुत ही ध्यान से देखिएगा, हम लोग अदर क्रिटिकल पॉइंट के एनालिसिस भी कर रहे हैं। इसके बाद हम लोग इसका एक क्वेश्चन करेंगे तो और बेहतर से ये चीज क्लियर हो जाएगी, और बेहतर से ये चीज क्लियर हो जाएगी। चढ़ा दे रंग, चढ़ा दे रंग। तो स्टेप 2 में अभी हमने सिर्फ ये वाला क्रिटिकल पॉइंट का एनालिसिस किया है। अब हमारा दूसरा क्रिटिकल पॉइंट का एनालिसिस करेंगे हम लोग, यानी कि x is equal to C2 का, ठीक है बच्चों। अब x equal to C2 पे हम लोग C2 के लेफ्ट में फंक्शन के डेरिवेटिव का साइन देखेंगे, तो लेट से वो नेगेटिव है, और राइट में देखेंगे फंक्शन के डेरिवेटिव का साइन कितना है, पॉजिटिव है। अब स्टूडेंट्स अगर आप खुद ही देखिए, नेगेटिव साइन है f dash x का, नेगेटिव साइन है f dash x का, तो इसका मतलब टेंजेंट कैसी रही होगी, ऐसी रही होगी। और अगर f dash x का साइन पॉजिटिव है C2 के राइट में तो टेंजेंट ऐसी रही होगी, यही टेंजेंट का स्लोप पॉजिटिव है तो टेंजेंट ऐसी रही होगी। यानी कि जो आपका कर्व है वो कहीं ना कहीं ऐसा रहा होगा, यानी कि C2 पे क्या आएगा भैया, मिनिमम आएगा। अरे C2 पे क्या आ रहा है भैया, minimum value of the function आ रही है ना। C2 पे क्या आ रही है भैया, minimum value of the function आ रही है ना। तो इसका मतलब यहां पे आपको क्या मिलेगा, it is minima, और we can also write it as local minima. Clear है बच्चों? इसको कुछ जगह पे कुछ टीचर्स ऐसे भी याद करवाते हैं किसी क्रिटिकल पॉइंट के अराउंड f dash x का साइन अगर लेफ्ट से राइट जाते समय नेगेटिव से पॉजिटिव में चेंज हो जाता है तो हम इस पॉइंट को लोकल मिनिमा कहते हैं, लोकल मिनिमा कहते हैं, ठीक है ना। तो ऐसे भी हम बताते हैं बच्चों, ठीक है, क्लियर है।
अब स्टूडेंट्स एक और क्रिटिकल पॉइंट रह गया है, ठीक है ना, तो क्रिटिकल पॉइंट और भी रह गया है, उसका भी हम लोग उसके बारे में भी बताएंगे आपको। तो तीसरे क्रिटिकल पॉइंट का एनालिसिस करते हैं। सो तीसरे क्रिटिकल पॉइंट का एनालिसिस करते हैं बच्चों, ठीक है। अब स्टूडेंट्स बहुत ही ध्यान से देखेंगे, तीसरा क्रिटिकल पॉइंट लेट से हमने यहाँ पे ये x equal to c3 ले लिया है, ठीक है। अब अगर f dash x का, सिंपल सी बात बता रहा हूं, f dash x का अगर कोई साइन चेंज नहीं होता है, यानी कि पॉजिटिव है तो इधर भी पॉजिटिव ही है, यानी कि नो साइन चेंज, तो ऐसे में ना तो हमें बच्चों अगर C3 के लेफ्ट में f dash x positive है, C3 के राइट में भी f dash x positive है, है ना, यानी कि कोई भी साइन क्या नहीं हो रहा है, कोई भी साइन चेंज नहीं हो रहा है, no sign change, no sign change, कोई भी साइन चेंज तो नहीं हो रहा है। तो ऐसे केस में इस पॉइंट पे, ऐसे केस में इस पॉइंट पे, ऐसे केस में इस पॉइंट पे ना तो लोकल मैक्सिमा होता है ना लोकल मिनिमा होता है, इसको हम बोलते हैं point of inflection, INFLEXION, point of inflection. अगर हम इसको थोड़ा एनालिसिस की बात करें, थोड़ा फील करने की बात करें, तो बेसिकली हुआ क्या होगा, हुआ ये होगा कि यार f dash x left में भी पॉजिटिव है और राइट में भी पॉजिटिव है, तो इसका मतलब लेफ्ट में भी टेंजेंट ऐसी रही होगी और राइट में भी टेंजेंट ऐसी रही होगी। तो आपका जो ग्राफ ऑफ the function है वो बेसिकली कुछ ऐसा रहा होगा, ठीक है ना। तो इस पॉइंट पे गलती से, इस पॉइंट पे गलती से क्रिटिकल पॉइंट आ गया, यानी कि f dash x zero हो गया इस पॉइंट पे, लेकिन ना तो वहां पे मैक्सिमा ही है ना वहां पे मिनिमा ही है, ठीक है ना। तो ऐसे पॉइंट को हम लोगों ने पॉइंट ऑफ, ये गलती से क्रिटिकल पॉइंट बन गया, ये गलती से क्रिटिकल पॉइंट बन गया, लेकिन इस पॉइंट पे ना तो मैक्सिमा है ना मिनिमा है, तो this is the point of inflection, ठीक है ना, this is the point of inflection. इसका अगर रिवर्स केस की बात करें, रिवर्स केस की बात करें, रिवर्स केस की बात करें, मान लो एफ डैश एक्स दोनों साइड नेगेटिव नेगेटिव होता, मान लो एफ डैश एक्स दोनों साइड क्या होता, नेगेटिव नेगेटिव होता, तो उस टाइम पे टेंजेंट्स कैसी होती, उस टाइम पे टेंजेंट्स ऐसी होती, है ना, ऐसी होती, तो ग्राफ आपका बेसिकली कैसा होता, कुछ इस तरीके से होता। तो यहां पे गलती से क्या हो गया, यानी कि यहां पे इस पॉइंट पे गलती से एफ डैश एक्स जीरो हो गया, ना तो वहां पे मैक्सिमा है ना मिनिमा है, ठीक है ना। तो वो पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन है, ना तो मैक्सिमा ना minima, neither maxima nor minima, it is the point of inflection. Clear है? तो अगर हम लोग इसको ग्राफिकली भी नहीं, अगर हम लोग सिंपल ये कह देते हैं कि भैया no sign change, नो साइन चेंज के नाम से अगर हम लोग याद रख लें कि अगर डेरिवेटिव का साइन चेंज नहीं हो रहा है, ठीक है ना, नेगेटिव से नेगेटिव ही है, पॉजिटिव से पॉजिटिव ही है, तो पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन कहेंगे हम इस क्रिटिकल पॉइंट को। So this is your first derivative test बच्चों। आइए इस फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट को लगाते हुए एक क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, दो क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, तीन क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, एंड then उसके बाद पढ़ेंगे हम लोग second derivative test. Pause the video to note it down students. चलिए स्टूडेंट्स, तो अब देखते हैं एग्जाम्पल नंबर 17। उसने कहा find all the points of local maxima and local minima of the function given by fx equals to x cube minus 3x plus 3। सबसे पहले तो अभी मैंने आपको क्या बताया कि भैया लोकल मैक्सिमा लोकल मिनिमा निकालते कैसे हैं, तो उसका एक टेस्ट बताया फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट, तो उसी का इस्तेमाल करेंगे और लोकल मैक्सिमा लोकल मिनिमा निकाल देंगे। चलिए तो कैसे करेंगे बच्चों, सबसे पहले क्या बताया था, स्टेप 1 क्या है, स्टेप 1 क्या था बच्चों, सबसे पहले आपको कहा गया था कि f dash x को आप 0 पुट करें, तो यानी कि आपका f dash x क्या है बच्चों यहाँ पे, it is 3x square minus का 3, ठीक है, और पुटिंग this equal to 0 आपके पास क्या आएगा, 3x cube 3x square is equal to 3 और x square is equal to 1, and यहां से आपके पास x की वैल्यू क्या आ जाएगी बच्चों, प्लस और -1, यानी कि आपके पास दो क्रिटिकल पॉइंट आ गए, -1 और +1। So these are the critical points. ये क्या है बच्चों, क्रिटिकल पॉइंट्स है, यानी कि वो पॉइंट्स जहां पे f dash x क्या हो रहा है, जीरो हो रहा है। अगर आप अपने f dash x के अंदर, अगर आप अपने f dash x के अंदर x की वैल्यू को -1 रख के देखोगे तो क्या हो जाएगा, f dash -1 कितना आ जाएगा, it is 3 into -1 का स्क्वायर -3, देखो जीरो आ जाएगा। तो ये हुआ ना क्रिटिकल पॉइंट आपका, ये हुआ ना क्रिटिकल पॉइंट आपका। ऐसी सिमिलरली अगर आप x equal to +1 रखोगे किसके अंदर, अपने f dash x के अंदर, तो f dash 1 कितना हो जाएगा, 3 into 1 square -3, आया ना जीरो भैया। तो यानी कि x की वो वैल्यूज जिसपे f dash x क्या हो जाए, जीरो हो जाए, उनको क्रिटिकल पॉइंट्स बोलते हैं। और ये निकालते कैसे हैं हम लोग, f dash x को जीरो पुट करके जो भी x की वैल्यूज आती हैं उन्हीं को क्रिटिकल पॉइंट्स बोलते हैं। तो हमने क्रिटिकल पॉइंट्स निकाल लिए बच्चों, हमने क्रिटिकल पॉइंट्स निकाल लिए बच्चों। अब एक एक क्रिटिकल पॉइंट का एनालिसिस करेंगे, एक एक क्रिटिकल पॉइंट का एनालिसिस करेंगे, एक एक क्रिटिकल पॉइंट का एनालिसिस करेंगे। स्टेप नंबर 2, एक एक क्रिटिकल पॉइंट का एनालिसिस करेंगे। यानी कि अब सबसे पहले हमने x is equal to -1 का एनालिसिस कर रहे हैं, ठीक है। तो अब बच्चों बहुत ही ध्यान से देखिएगा, -1 के लेफ्ट में एक नंबर ले लेता हूं मैं -2 और -1 के राइट में एक नंबर ले लेता हूं मैं 0, ठीक है। अब f dash x का वैल्यू चेक करता हूं मैं, ठीक है। तो f dash x का वैल्यू कितना हो जाएगा भैया, अगर आप बहुत ही ध्यान से देखोगे तो देखिएगा बहुत ध्यान से, <clears throat> बहुत ध्यान से देखिएगा, अगर आप बहुत ही ध्यान से देखें, बहुत ही ध्यान से देखें, बहुत ही ध्यान से देखें तो आपका एग्जैक्टली एफ डैश एक्स पहले तो है क्या, आपका एफ डैश एक्स है 3x² minus 3, वो तो बाद में आपने उसको 0 के इक्वल रख के तब x की वैल्यू निकाली ना। सो आपका एफ डैश एक्स ये है। अब यहां पे बच्चों x की वैल्यू को -2 रख के देखो तो कितना हो जाएगा। यहां पे देखिएगा बच्चों बहुत ध्यान से, अगर एफ डैश एक्स की वैल्यू हम लोग कहां पे रख के देख रहे हैं -2 पे, तो यानी कि एफ डैश -2 पे कितना होगा, it is -2 का स्क्वायर 4 तिया 12 है ना। बहुत ध्यान से देखेंगे, 3 इंटू -2 का होल स्क्वायर -3, तो इसका मतलब कितना हो गया, 4 तिया 12 में से 3 गया 9, यानी कि एफ डैश -2 कितना हुआ बच्चों, पॉजिटिव हो गया ना, ग्रेटर देन 0 है, पॉजिटिव हो गया ना, तो यानी कि -1 के लेफ्ट में आपका एफ डैश एक्स का साइन क्या है, पॉजिटिव है। सिमिलरली अगर आपका जो एफ डैश एक्स है वो क्या है बच्चों, 3x² minus 3, और अगर आप 0 पे निकालना चाहते हैं इसको तो 3 इंटू 0 का स्क्वायर -3, यानी कि -3, यानी कि एफ डैश एक्स नेगेटिव है। क्लियर है बच्चों? अब स्टूडेंट्स बहुत ही ध्यान से देखिएगा, ठीक है, यहां पे हमने लेफ्ट और राइट में x के माइनस x equal to -1 के लेफ्ट में और राइट में हमने एफ डैश एक्स का साइन निकाल दिया। तो हमने आपको बताया था कि यार अगर बहुत ही ध्यान से देखेंगे आप तो एफ डैश एक्स का साइन पॉजिटिव, यानी कि टेंजेंट का स्लोप ऐसे रहा होगा, यानी कि टेंजेंट ऐसी रही होगी। एफ डैश एक्स का साइन नेगेटिव, यानी कि टेंजेंट ऐसी रही होगी। तो ग्राफ कैसा रहा होगा भैया, इन टेंजेंट्स को टच करता हुआ ग्राफ कैसा रहा होगा बच्चों, है ना, ऐसा रहा होगा। तो यानी कि इस पॉइंट पे क्या आ रहा होगा आपका, मैक्सिमा आ रहा होगा। तो यही आपका क्या है, लोकल मैक्सिमा है, ठीक है, लोकल मैक्सिमा है। अगर कुछ बच्चों को इस तरीके से ध्यान है, ये वाली बात याद नहीं रखनी, अगर बच्चों को इस तरह से ध्यान है कि यार एफ डैश एक्स का साइन अगर लेफ्ट से राइट जाते समय पॉजिटिव टू नेगेटिव में चेंज होता है, तो ये पॉइंट, जिस पॉइंट के अराउंड लेफ्ट से राइट जाते समय एफ डैश एक्स का साइन पॉजिटिव से नेगेटिव चेंज हो रहा है, तो उस पॉइंट को हम लोग क्या बोलते हैं, लोकल मैक्सिमा बोलते हैं। तो यानी कि हमारे को लोकल मैक्सिमा मिल गया। We have to find out all the points of local maxima ना, तो लोकल मैक्सिमा निकाल दिया हमने। लोकल मैक्सिमा क्या है आपका, x equal to -1, ठीक है। अच्छा, फिर हमसे पूछा है लोकल मिनिमा भी बताओ, तो ठीक है, अभी दूसरा क्रिटिकल पॉइंट एनालिसिस कर रहे हैं, दूसरा क्रिटिकल पॉइंट एनालिसिस कर रहे हैं। अब जरूरी नहीं है कि एक लोकल मैक्सिमा आए तो दूसरा लोकल मिनिमा आएगा, दोनों लोकल मैक्सिमा भी आ सकते हैं, है ना, जरूरी नहीं है ऐसा। बट क्या नाम जो है ऐसा नहीं होता जनरली। ऑल्टरनेटिव में अगर हम बात करें तो दो लोकल मैक्सिमा के बीच में एक लोकल मिनिमा तो जरूर आएगा। तो इसलिए हम लोग कई बार कंक्लूड कर लेते हैं कि अगर आप एक क्रिटिकल पॉइंट पे लोकल मैक्सिमा है तो दूसरे पे लोकल मिनिमा होगा, ठीक है ना, बट उसको चेक करके भी दिखाना पड़ेगा। अब करके भी दिखाना पड़ेगा। तो x equal to +1 को चेक कर रहे हैं हम लोग, x equal to +1 को चेक कर रहे हैं। अब देखिए इसके लेफ्ट में हमने 0 ले लिया और राइट में हमने 2 ले लिया। तो अब देखिएगा f dash x का साइन क्या होगा। अब अगर आप x की वैल्यू 0 रख देंगे यहाँ पे तो 3 इंटू 0 का स्क्वायर यानी कि 0 माइनस 3 यानी कि माइनस आ जाएगा, f dash x का साइन नेगेटिव। अच्छा 2 रख देंगे तो 2 दूनी 4 3 12 में से 3 गया 9, तो यानी कि f dash x का साइन पॉजिटिव। तो यानी कि अगर आप बहुत ही ध्यान से देखें f dash x का साइन नेगेटिव है तो यानी कि टेंजेंट ऐसी रही होगी, f dash x का साइन पॉजिटिव तो टेंजेंट ऐसी रही होगी, तो कहीं ना कहीं ग्राफ भी आपका ऐसे रहा होगा, तो यानी कि इस पॉइंट पे मिनिमा आएगा, तो यहाँ पे आपका क्या आ जाएगा, local minimum, sorry local minima है ना, मिनिमम नहीं मिनिमा, ठीक है ना, क्योंकि ये x की वैल्यू है, इस पे जो फंक्शन की वैल्यू होगी उसको लोकल मिनिमम बोलेंगे, ठीक है ना। अब अगर किसी को ऐसे याद नहीं रखना तो आप ऐसे भी याद रख सकते हो कि अगर f dash x का साइन नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ चेंज होता है, है ना, लेफ्ट से राइट को जाते समय, तो उस टाइम पे इस क्रिटिकल पॉइंट को हम लोग लोकल मिनिमा बोलते हैं। तो यहां पे हमने दोनों पॉइंट्स निकाल दिए, तो यानी कि इन दी एंड हम लोग लिख सकते हैं कि यार लोकल मैक्सिमा क्या है आपका, लोकल मैक्सिमा क्या है आपका, it is x equal to -1, and local minima क्या है आपका, लोकल मिनिमा क्या है बच्चों आपका, it is x is equal to +1। Clear है बच्चों, क्लियर है? फटाफट से इसको नोट करेगा। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Before that students please pause the video, note it down. Very good बच्चों, वेरी वेरी गुड, ठीक है। तो अब आप पीछे आंसर चेक भी कर सकते हैं। सो वो कह रहा है कि x equal to 1 is the point of local minima, है ना, and x equal to -1 is the point of local maxima, ठीक है ना। और इसके कॉरस्पॉन्डिंग जो फंक्शन की वैल्यू आप निकालोगे, जैसे आपने अगर f x equal to -1 पे निकाल दिया तो ये वैल्यू क्या आएगा, it will be, देखो ना बच्चों बहुत ही ध्यान से समझेंगे, बहुत ही ध्यान से समझेंगे, हालांकि उसने हमसे पूछा नहीं है और क्वेश्चन में निकाल रखा है, तो क्वेश्चन मतलब सॉल्यूशन में पीछे आंसर में निकाल रखा है, पूछा नहीं है आंसर में निकाल रखा है, तो हम लोग इसलिए आंसर की वजह से, एनसीईआरटी में आंसर में निकाल रखा है तो हम आंसर की वजह से निकाल दे रहे हैं, निकाल दे रहे हैं। तो लोकल मैक्सिमा अगर आपका x equal to -1 है तो f x equal to -1 पे जो भी वैल्यू आएगी आपकी, है ना, आप निकाल के देखिए, -1 का क्यूब -1, है ना, ध्यान से देखिए आप f dash x नहीं निकाल रहे हैं, फंक्शन की वैल्यू निकाल रहे हैं, तो यहां पे चेक करेंगे ना कि यहां पे नहीं चेक करना है, है ना, फंक्शन की वैल्यू यहां से आएगी। तो -1 का क्यूब -1, -1 इंटू -3 यानी कि प्लस का 3 और प्लस 3, तो यानी कि 3 3 6 में से गया 5। ये आपकी क्या हुई बच्चों, लोकल मैक्सिमम वैल्यू हुई, लोकल मैक्सिमम वैल्यू हुई, ठीक है।
सिमिलरली लोकल मिनिमा ये है, ठीक है, लोकल मिनिमा ये है, तो फंक्शन की value at x equal to 1 कितनी हो जाएगी, it is 1 minus 3 plus 3। तो यहां पे बहुत ध्यान से देखेंगे, 1 माइनस 3 प्लस 3, तो 3 से 3 कट गया, यानी कि 1 आ गया। ये आपकी क्या है, local minimum value, local minimum value, ठीक है। तो यही आपको पीछे आंसर उसमें उसने दे रखी है, आप चेक भी कर सकते हैं। X equal to 1 पे फंक्शन की वैल्यू 1 है, x equal to 1 पे फंक्शन की वैल्यू 1 है, है ना, x equal to 1 पे फंक्शन की वैल्यू 1 है, x equal to -1 पे फंक्शन की वैल्यू 5 है, ठीक है ना। और ये 5 क्या है आपकी लोकल मैक्सिमम वैल्यू, ठीक है, क्लियर है। तो ऐसे करके, हालांकि ये आपसे पूछा नहीं था, ये आपसे पूछा नहीं है, ये आपसे पूछा नहीं है, है ना, कहीं पूछा है क्या, नहीं पूछा, बट फिर भी जबरदस्ती निकाल दिया है तो हम भी निकाल देंगे, ठीक है। क्लियर है, क्लियर है बच्चों। चलिए फटाफट से इसको नोट करिएगा। आगे बढ़ते हैं बच्चों, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं बच्चों, आगे बढ़ते हैं। अब स्टूडेंट्स बहुत ही ध्यान से देखिएगा, बहुत ही ध्यान से देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है एग्जाम्पल नंबर 18, कह रहा है कि find all the points of local maxima and local minima of the function. Again यहां पे भी क्या है, हमको लोकल मैक्सिमा लोकल मिनिमा निकालना है। तो पहले हम लोग ये काम कर चुके हैं, तो अब थोड़ा सा रिपीटेशन है, तो थोड़ा तेजी से कर पाएंगे। सबसे पहला काम क्या है बच्चों, हमें क्रिटिकल पॉइंट निकालना, यानी कि फंक्शन हमारे पास है 2x³ minus 6x² plus 6x plus 5, यानी कि सबसे पहले तो हम लोग स्टेप 1 में क्रिटिकल पॉइंट निकालेंगे, तो f dash x करेंगे, 2 3 6 x² minus 6 दूनी 12x plus 6, इसकी वैल्यू को हमें इक्वल टू 0 करना है ना। सो एफ डैश एक्स कितना हो गया, it is 6 common लिया तो एक्स स्क्वायर माइनस का 2x plus 1। ये अगर आप बहुत ही ध्यान से देखो तो एफ डैश एक्स कितना हो गया बच्चों हमारे पास, it is x minus 1 का होल स्क्वायर। चेक कर लो, चेक कर लो, 2 3 6 एक्स स्क्वायर 6 दूनी 12 एक्स प्लस 6, है ना भैया। आपको मेरी बात समझ में आ रही है कि x minus 1 का होल स्क्वायर, ठीक है। Putting this equal to 0, putting this equal to 0, क्या होगा आपके पास, क्या होगा भैया आपके पास? अगर आप देखें बहुत ध्यान से, 6 इंटू एक्स माइनस 1 का whole square equal to 0 है, तो it implies x equal to 1। तो क्या जरूरी है, क्या जरूरी है, क्या जरूरी है हमारे पास एक से ज्यादा क्रिटिकल पॉइंट आए? नहीं। तो यहां पे हमारे पास सिर्फ और सिर्फ एक क्रिटिकल पॉइंट आया है, ऑल्दो इस इक्वेशन के रिपीटेड सॉल्यूशन है 1 और 1, है ना, दो इक्वल रूट्स हैं इस इक्वेशन के, ठीक है नहीं, लेकिन what I am saying is कि क्रिटिकल पॉइंट हमारे पास क्या है, एक ही आएगा, it is x equal to -1। अब बच्चों हम लोग क्या करेंगे, इस क्रिटिकल पॉइंट का एनालिसिस करेंगे, यानी कि स्टेप नंबर 2 में इस क्रिटिकल पॉइंट का एनालिसिस करेंगे, यानी कि ये क्रिटिकल पॉइंट है x equal to 1, ठीक है। अब हम लोग 1 के लेफ्ट में 0 ले लेते हैं, 1 के राइट में 2 ले लेते हैं, ठीक है ना। 1 के लेफ्ट में, हालांकि इतना दूर दूर नहीं लेना चाहिए क्योंकि ये लोकल नहीं है, पूरा 2 यूनिट का इंटरवल है, दो यूनिट का नेबरहुड है, थोड़ा पास पास ही लेना चाहिए, यानी कि 0.5 और 1.5 लेना चाहिए आपको तो, बट ठीक है, to be on the safer side, है ना, <clears throat> मतलब सेफर साइड पे होने की वजह से तो हमें 0.5 और 1.5 लेना चाहिए, बट क्योंकि कैलकुलेशन के लिए हमें थोड़ा आसान ऑप्शंस चाहिए तो हमें 0 और 2 चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है ना। अगर कोई एरर आएगा तो फिर बाद में देखेंगे, ठीक है। सो एफ डैश एक्स, अब एफ डैश एक्स में अगर हम लोग 0 पुट कर दें बच्चों, तो देखो बच्चों 0 पुट करने के बाद क्या हो जाएगा, it is 0 minus 0, ठीक है। मतलब अगर आप बहुत ध्यान से देखो तो यहीं पे देख लो ना आप, यहाँ पे अगर आप 0 पुट करोगे तो -1 का स्क्वायर 1 इंटू 6 6, तो यानी कि एफ डैश एक्स क्या आ जाएगा, पॉजिटिव आ जाएगा, ठीक है। क्लियर है भैया? अरे एफ डैश एक्स को बाबा x equal to 0 पे निकाल के देखो ना, तो x equal to 0 पे कितना हो जाएगा, 6 इंटू -1 का स्क्वायर यानी कि 6 आ जाएगा, यानी कि एफ डैश एक्स पॉजिटिव है। ऐसी एफ डैश एक्स को अगर आप x equal to 2 पे निकाल के देखेंगे तो x equal to 2 पे 2 माइनस 1 का होल स्क्वायर यानी कि कितना आ जाएगा, it is 6 only. तो यहाँ पे एफ डैश एक्स पॉजिटिव है। अब देखो बच्चों, नो साइन चेंज, क्या बताया था आपको, नो साइन चेंज, यानी कि ये वाला पॉइंट क्या हो जाएगा बच्चों, ये वाला पॉइंट आपका क्या हो जाएगा, पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन हो जाएगा। क्या हो जाएगा, पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन हो जाएगा, यानी कि ना तो आपको मैक्सिमा मिलेगा ना ही मिनिमा मिलेगा। सो यानी कि हमारे पास है ना, there exist no local, there exist no local minima, no local maxima, ठीक है। यानी कि लोकल मैक्सिमा मिनिमा हम आपको एग्जिस्ट नहीं कर रहा है, ठीक है। क्लियर है? चेक कर लो, चेक कर लो, no point of local maxima और मिनिमा, ठीक है। तो पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन आ गया है। क्लियर है? समझ में आ रहा है सभी को? जल्दी से बता दीजिए, समझ में आ रहा है? Very good, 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 very good. आगे चलते हैं, आगे चलते हैं, चलिए आगे चलते हैं।
आगे चलते हैं। Very good. अब स्टूडेंट्स बहुत ही ध्यान से देखेंगे यहां पे एग्जाम्पल नंबर 19 कह रहा find the local minimum value of the function 3 plus modulus x। Function हमारे पास क्या दिया हुआ है बच्चों, 3 प्लस मॉड्यूलस x। Domain क्या दिया हुआ है, x belongs to any real number। Word क्या यूज किया है, निकालना क्या है हमको बच्चों, निकालना क्या है, लोकल मिनिमम वैल्यू। अब बच्चों लोकल मिनिमम तो हम निकाल देंगे, कब, अगर हम लोकल मिनिमा निकाल दें। अगर हम लोग लोकल मिनिमा निकाल दें तो लोकल मिनिमम वैल्यू भी निकाल देंगे। पर दिक्कत पता क्या है यार, लोकल मिनिमा निकालने के लिए, लोकल मिनिमा निकालने के लिए हमको f dash x करना पड़ेगा, और मैं फंक्शन का डेरिवेटिव कर तो दूं, बट मैं इसका डेरिवेटिव कैसे करूंगा, मैं इसका डेरिवेटिव कैसे करूंगा, क्योंकि इसका डेरिवेटिव जो है वो x greater than 0 पे +1 आएगा, लेस देन 0 पे -1 आएगा, और 0 पे ये डिफरेंशिएबल नहीं है। तो लोकल मैक्सिमा या लोकल मिनिमम तो मैं यहां पे नहीं निकाल पाऊंगा, यानी कि मैं फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट का तो इस्तेमाल नहीं कर पाऊंगा, फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट का तो इस्तेमाल मैं नहीं कर पाऊंगा। अब मेरे पास दो चॉइस हैं, मेरे पास दो चॉइस हैं, ठीक है, मेरे पास दो चॉइस है, या तो मैं रेंज से सॉल्व करूं या मैं ग्राफ से सॉल्व करूं, या तो मैं रेंज से सॉल्व करूं या मैं ग्राफ से सॉल्व करूं। फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट से तो नहीं हो पाएगा। चलिए बच्चों, जब फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट से नहीं हो पाएगा तो मैं रेंज से सॉल्व करता हूं। अब मैं अगर रेंज से सॉल्व करूंगा तो देखिएगा बच्चों, बहुत ही ध्यान से देखिएगा, fx क्या है, 3 प्लस मॉड्यूलस x है। अब बच्चों बहुत ही ध्यान से समझिएगा, मॉडुलस x जिंदगी में, बताओ मॉडुलस x जिंदगी में 0 या 0 से बड़ा रहेगा? भाई मिनिमम 0 हो सकता है, है ना, और नहीं तो 0 से बड़ा ही रहेगा, लेस देन इंफिनिटी रहेगा। और अगर मैं तीन ऑल साइड्स में 3 ऐड कर दूं, ऑल साइड्स में मैं 3 ऐड कर दूं तो ये 3 होगा, ये मॉड्यूलस x plus 3 होगा, एंड ये इन्फिनिटी में 3 जोड़ोगे तो इन्फिनिटी रहेगा, यार क्या ही रहेगा उस इन्फिनिटी में 3 जोड़ोगे तो क्या ही होगा, ठीक है। ये तो ऐसा हुआ जैसे अंबानी को 100 का नोट दे दिया है, तो इसलिए कोई फर्क नहीं पड़ेगा। सो मॉडुलस x plus 3। अब स्टूडेंट्स बहुत ही ध्यान से देखेंगे, ये क्या हो गया भैया आपका, this is your f x, और एफ एक्स क्या है, मिनिमम 3 और मैक्सिमम इंफिनिटी, यानी कि एफ एक्स की value will belongs to 3 to infinity, ठीक है। सो यानी कि एफ मिनिमम यहां से क्या आ जाएगा बच्चों, एफ मिनिमम कितना हो जाएगा, it is 3, है ना, it is 3।
अच्छा, क्योंकि ये x belongs to R है, इसका मतलब क्या है बच्चों, नेगेटिव इंफिनिटी से पॉजिटिव इंफिनिटी तक की बात चल रही है, तो एंड पॉइंट्स तो है नहीं, एंड पॉइंट्स तो है नहीं कुछ, ठीक है ना। यानी कि जो भी है इन बिटवीन, जो भी मैक्सिमम या मिनिमम आ रहा है वो यही आ रहा है भैया। तो एफ मैक्सिमम तो इसका एग्जिस्ट ही नहीं कर रहा है, एफ मैक्सिमम तो does not exist, does not exist, does not exist, does not exist. F minimum यही है और इस यही मिनिमम वैल्यू आ रही है, ठीक है ना, कोई एंड पॉइंट्स है नहीं, एक ही मिनिमम वैल्यू आ रही है, यही आपकी जो है एब्सोल्यूट मिनिमम भी होगी और यही लोकल मिनिमम भी रहेगी, क्योंकि और कोई मिनिमम है ही नहीं, एक ही मिनिमम है, ठीक है ना, और कोई एंड पॉइंट्स भी नहीं है, एंड पॉइंट्स नहीं है ना, negative infinity positive infinity end points थोड़ी होते हैं। तो इसका मतलब यही आपका एब्सोल्यूट मिनिमम है, यही आपका लोकल मिनिमम है, एक ही मिनिमम आ रहा है, ठीक है ना। So this is your absolute minimum भी यही है और लोकल मिनिमम भी यही है, ठीक है बच्चों। तो लोकल मिनिमम कितना आ गया भैया आपका, local minimum value is 3, local minimum value is 3। अब अगर मेरे को लोकल मिनिमा निकालना है, है ना, अब देखो बच्चों बहुत ध्यान से देखो, फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट तो फेल ही हो गया ना, फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट तो फेल ही हो गया ना, इसको तो हटा देते हैं। तो हमने इसको रेंज से सॉल्व कर लिया, हमने इसको रेंज से सॉल्व कर लिया, हमने इसको रेंज से सॉल्व कर लिया। अब रेंज से सॉल्व कर लिया बच्चों, तो एफ मैक्सिमम तो एग्जिस्ट ही नहीं कर रहा है, इसको भी हटा देते हैं। अब अगर कोई मेरे से मिनिमा पूछे, क्या पूछे मेरे से, अगर अब मेरे से कोई मिनिमा पूछे, क्या पूछे मेरे से, मिनिमा, यानी कि x की वो वैल्यू जिसपे ये फंक्शन क्या आया है उसकी वैल्यू 3 आ गई है, तो मैं मिनिमा निकालने के लिए f minimum कितना है, it is 3, यानी कि फंक्शन की वैल्यू मैंने 3 लिख दी, equal to 3 plus modulus x, तो यानी कि मॉड्यूलस x कितना हो जाएगा भैया 0, यानी कि x की वैल्यू 0, यही आपकी मिनिमा हुई। x equal to 0 पे ही फंक्शन क्या देगा, 3 आपको मिनिमम वैल्यू देगा। ठीक है बच्चों, क्लियर है। अब जिनको ग्राफ से सॉल्व करना है, ये तो मैंने रेंज से सॉल्व कर दिया ना, ये तो मैंने रेंज से सॉल्व कर दिया। जिनको ग्राफ से सॉल्व करना है, है ना, जिनको ग्राफ से सॉल्व करना है ग्राफ से भी सॉल्व कर सकते हैं। देखिए अगर f x is equal to 3 plus modulus x है, तो बहुत ही सिंपल सा ग्राफ होता है बच्चों, बहुत ही सिंपल सा ग्राफ होता है। देखो ये वाला जो ग्राफ है ना बच्चों, ये वाला जो ग्राफ है, ये f x equal to modulus x का है। किसका है? F x equal to modulus x का है। अगर आप 3 ऐड करोगे ना तो ये ग्राफ 3 यूनिट्स ऊपर चला जाएगा। भैया x की वैल्यू 0 रखो तो f 0 कितना रहा है 3, तो यानी कि 0 पे कितना रहा है 3, तो ये 3 पॉइंट्स ऊपर शिफ्ट हो जाएगा। तो ये हो गया आपका ग्राफ किसका, It is f x is equal to modulus x plus 3। तो यूजिंग फ्रॉम ग्राफिकली भी आप देख सकते हो कि x equal to 0 पे है ना, ग्राफिकली भी आप देख सकते हो कि भैया अगर हम देखें f x equal to modulus x plus 3, ठीक है ना, इसकी तो जरूरत नहीं है भैया, ठीक है। तो अगर अब आप यहां पे देख रहे हो तो भैया x equal to 0 पे फंक्शन आपको मिनिमम वैल्यू दे रहा है, ठीक है ना, और एंटायर रियल नंबर्स पे यही आपका एब्सोल्यूट मिनिमा भी है और यही आपका लोकल मिनिमा भी है, और ये वैल्यू कितनी है, 3 है। तो ये एब्सोल्यूट मिनिमम भी है और ये आपका लोकल मिनिमम भी है, ठीक है ना। और x equal to 0 आपका क्या हुआ, it is the local minima या एब्सोल्यूट मिनिमा भी आप बोल सकते हो, ठीक है ना। इस केस में तो एब्सोल्यूट मिनिमा भी हो गया ना, क्योंकि एंटायर इंटरवल में एंटायर रियल नंबर्स पे यही मिनिमम वैल्यू है, ठीक है। बट उसने हमसे कुछ लोकल का ही जिक्र किया है, तो एब्सोल्यूट का वर्ड चाहे तो हम हटा भी सकते हैं, एब्सोल्यूट वर्ड हम चाहे तो हटा भी सकते हैं और हम लोकल का जिक्र कर सकते हैं सर, ठीक है। क्लियर है बच्चों? जल्दी से बताइएगा, जल्दी से बता दीजिए, ठीक है। तो हमने यूजिंग ग्राफ भी कर दिया और यूजिंग रेंज भी इस क्वेश्चन को सॉल्व कर दिया। चले बच्चे आगे चले क्या? वेरी गुड बच्चों, pause the video to note it down. तो हम एक एक क्वेश्चन को बेटा बहुत ही खूबसूरती से आपको सॉल्व करना सिखा रहे हैं। तो बच्चों अब एग्जाम्पल नंबर 20 है और एग्जाम्पल नंबर 20 हमें कहीं ना कहीं खींच के ले जाएगा सेकेंड डेरिवेटिव टेस्ट की तरफ। रीजन है, क्या रीजन है बच्चों? आप क्वेश्चन पढ़ेंगे, क्वेश्चन जब पढ़ेंगे आप तो लोकल मैक्सिमम और क्या पूछा है आपसे, लोकल मिनिमम, ठीक है। तो आपके दिमाग में आता है कि यार लोकल मैक्सिमम लोकल मिनिमम के लिए सबसे पहले क्या करूंगा मैं सबसे पहले स्टेप 1 पे फंक्शन के डेरिवेटिव को 0 रख दूंगा, है ना। एफ डैश एक्स कितना हो जाएगा, 4 तिया 12 एक्स क्यूब, 4 तिया 12 एक्स स्क्वायर माइनस 12 दूनी 24 एक्स। सो यहाँ पे एफ डैश एक्स जो है वो कितना है, it is 12 को कॉमन ले लिया, बल्कि मैंने 12 एक्स को कॉमन ले लिया, so it is x square plus x minus 24, ठीक है, माइनस 2x sorry, है ना, माइनस का 2 सॉरी, ठीक है ना। अगर आप बहुत ही ध्यान से देखेंगे तो माइनस का 2। और अब फर्दर अगर आप एफ डैश एक्स को देखें तो 12x इसका कितना हो जाएगा, x square plus 2x minus x minus 2। और एफ डैश एक्स को अगर हम बात करेंगे तो 12x, यहाँ पे x plus 2 और x minus 1, ये फैक्टराइजेशन हो गया। इसको बच्चों अगर हम लोग को बच्चों अगर हम लोग 0 के इक्वल पुट कर दें, किसके इक्वल पुट कर दें बच्चों, 0 के इक्वल पुट कर दें, तो इसका मतलब क्या होगा कि या तो x भी 0 हो सकता है या ये वाला फैक्टर 0 होगा तो x की वैल्यू -2 हो जाएगी। ये देखो 12 तो कभी 0 नहीं हो सकता, तो या तो x 0 होगा या x plus 2 0 होगा तो हमें क्या देगा, x equal to -2 देगा, या x minus 1 0 होगा तो हमें क्या देगा, x equal to +1 देगा। भैया इसको 0 रखोगे x equal to 0 हो जाएगा, x plus 2 को 0 रखोगे तो x की वैल्यू -2 हो जाएगी, x minus 1 को 0 रखोगे तो x की वैल्यू +1 हो जाएगी। तो ये तीन पॉइंट्स है जहां पे f dash x आपका 0 हो सकता है। So these are the critical points. ये क्या है आपके क्रिटिकल पॉइंट्स है, ये आपके क्रिटिकल पॉइंट्स हैं, ठीक है, ये आपके क्रिटिकल पॉइंट्स हैं। तो क्रिटिकल पॉइंट्स तो हमने निकाल लिए, क्रिटिकल पॉइंट्स तो हमने निकाल लिए। अब स्टूडेंट्स एक एक क्रिटिकल पॉइंट का एनालिसिस करेंगे। क्या करेंगे बच्चों, एक एक क्रिटिकल पॉइंट का एनालिसिस करेंगे, एक एक क्रिटिकल पॉइंट का एनालिसिस करेंगे, ठीक है बच्चों। डिंग डिंग डिंग, एक एक क्रिटिकल पॉइंट का एनालिसिस करेंगे, ठीक है। चलिए स्टेप 2 पे एक एक क्रिटिकल पॉइंट का एनालिसिस करेंगे। स्टेप 2, पहला पार्ट x equal to 0 पे बात करते हैं। अब अगर स्टूडेंट्स बहुत ही ध्यान से देखेंगे तो f dash x का वैल्यू 0 के लेफ्ट में -1 है और 0 के राइट में +1 है, है ना। तो अगर मैं f dash -1 की वैल्यू निकालूं तो देखो जहां x है वहां -1 रख दूंगा, जहां x है वहां -1 रख दूंगा, तो कितना है माइनस का, बहुत ध्यान से देखेंगे 12 इंटू माइनस का 1, 2 में से एक गया 1, माइनस का 2, तो ये ओवरऑल प्रोडक्ट पॉजिटिव हो जाएगी, ठीक है। अब मैं इसको +1 पे निकालता हूं, f dash +1 पे निकालता हूं, यानी कि 12 इंटू 1 राइट है, और 1 प्लस 2 और 1 माइनस 1, ठीक है, 1 माइनस 1। अब अगर आप देखो तो यहां पे f dash 1 क्या हो गया, 0 हो गया, तो पॉजिटिव से 0 हो जा रहा है, पॉजिटिव से 0 हो जा रहा है। तो अब इसका क्या समाधान है, मैं इसको तो सॉल्व नहीं कर पाया, तो मैं क्या करूंगा, मैं अब 1 से छोटा सा नंबर ले लूंगा, लेट से मैं 0.5 ले लूं, है ना। तभी मैं आपको कह रहा था कि नियर बाई नंबर लेना है आपको, नियर बाई नंबर लेना है। तो मैं नियर बाई नंबर ले रहा हूं, पास वाला नंबर, आप 1 की जगह 2 नहीं लेंगे, है ना, नियर बाई नंबर लेंगे। तो f dash 0.5 आपने ले लिया, f dash 0.5 आपने ले लिया है। अब 0.5 अगर आपने ले लिया है तो देखिएगा 12 into 0.5 into 0.5 plus 2 and 0.5 minus 1, ठीक है। तो ये भी पॉजिटिव, ये भी पॉजिटिव, ये भी पॉजिटिव, बट ये नेगेटिव। तो ओवरऑल प्रोडक्ट क्या हो जाएगी भैया, नेगेटिव हो जाएगी। तो इसका मतलब पॉजिटिव से नेगेटिव में चेंज हो रहा है। तो क्या स्थिति रही होगी बच्चों, क्या स्थिति रही होगी इस पॉइंट पे, जल्दी से बताओ। अगर भूल भी गए हैं तो देखो एफ डैश एक्स पॉजिटिव है तो स्लोप ऐसा रहा होगा, है ना, टेंजेंट ऐसी रही होगी। एफ डैश एक्स नेगेटिव है तो टेंजेंट ऐसी रही होगी, तो ग्राफ ऐसा रहा होगा, तो यहाँ पे यानी कि मैक्सिमम आ रहा होगा। तो this point is local maxima. क्या है बच्चों ये लोकल मैक्सिमा है, ठीक है। उसने हमसे क्या पूछा है, लोकल मैक्सिमम बताओ, लोकल मैक्सिमम बताओ। तो यानी कि ये लोकल मैक्सिमा है, तो अब f x equal to 0 पे जो हमें वैल्यू मिलेगी वो क्या होगी, लोकल मैक्सिमम वैल्यू होगी। क्या होगी बच्चों, वो लोकल मैक्सिमम वैल्यू होगी, ठीक है, लोकल मैक्सिमम वैल्यू होगी। अब x equal to 0 अगर हम पुट करेंगे तो देखो ये खत्म, ये खत्म, ये खत्म, तो यानी कि 12 बचेगा। तो यानी कि 12 हमारे को क्या मिल गई, one of the local maximum value मिल गई, one of the local maximum value मिल गई। ठीक है बच्चों, क्लियर है, क्लियर है क्या, जल्दी से बताइएगा। अब स्टूडेंट्स हम लोग क्या करेंगे, स्टेप नंबर 2 पे हम लोग सेकंड क्रिटिकल पॉइंट का एनालिसिस करेंगे। यानी कि 0 का कर चुके हैं, -2 का करना है बच्चों। क्या करना है, -2 का एनालिसिस करना है, -2 का एनालिसिस करना है। तो यानी कि अब -2 का एनालिसिस करेंगे। देखो यहाँ पे x equals to -2 लिखेंगे, ठीक है। अब x equal to -2 लिखेंगे बच्चों तो बहुत ही ध्यान से देखेंगे, -2 के लेफ्ट में कोई नंबर ले लो आप, लेट से -1, -2 के सॉरी -2 के लेफ्ट में कोई नंबर ले लो -3, -2 के राइट में कोई नंबर ले लो लेट से -1। अब f dash -3 पे देखेंगे क्या आ रहा है, है ना, f dash x की वैल्यू -3 पे देखेंगे तो 12 into -3 into -3 plus 2 into -3 minus 1। तो देखो बच्चों ये प्लस साइन, ये नेगेटिव साइन, ये भी नेगेटिव आएगा, -3 प्लस 2 कितना होगा, नेगेटिव हो जाएगा ना, और ये भी नेगेटिव। तो ओवरऑल प्रोडक्ट कितनी हो जाएगी बच्चों, ओवरऑल प्रोडक्ट क्या हो जाएगी, -3 पे नेगेटिव हो जाएगी, है ना, नेगेटिव हो जाएगी। फिर मैं क्या करूंगा, -1 पे चेक करूंगा। तो यानी कि मैंने f dash x का मैंने क्या करना है, कहां पे चेक करना है भैया, -1 पे चेक करना है, -1 पे चेक करना है। अब -1 पे मैं ऑलरेडी चेक भी कर चुका हूं, पॉजिटिव है, है ना। -1 पे मैं चेक कर चुका हूं, एफ डैश एक्स पॉजिटिव था, तो नेगेटिव से अगर पॉजिटिव हुआ है तो इसका मतलब टेंजेंट ऐसी रही होगी, फिर टेंजेंट ऐसी रही होगी और कर्व ऐसे रहा होगा, तो यानी कि मिनिमम आया है, तो इसका मतलब यहाँ पे आपका लोकल मिनिमा एग्जिस्ट करेगा, लोकल मिनिमा एग्जिस्ट करेगा, यानी कि फंक्शन की वैल्यू -2 पे आपको लोकल मिनिमम वैल्यू मिलेगी, लोकल मिनिमम वैल्यू मिलेगी आपको, ठीक है बच्चों, लोकल मिनिमम वैल्यू मिलेगी। और लोकल मिनिमम वैल्यू मिलेगी तो आप रख भी सकते हैं -2 का 2 दूनी 4 दूनी 8 दूनी 16 3 48, ठीक है, और 2 दूनी 4 दूनी 8 चौक 32 माइनस का 32, और 2 दूनी 4 12 चौक 48 माइनस का 48 और प्लस 12। सो बेसिकली इससे ये खत्म हो गया और हमारे पास माइनस का 20 आ गया, लोकल मिनिमम वैल्यू माइनस का 20। अब हमने दूसरा क्रिटिकल पॉइंट भी एनालाइज कर लिया है। अब बचता क्या है, x equals to 1, तो 1 को भी हमें एनालाइज करना पड़ेगा भैया, ठीक है। जगह कम होने की वजह से यहीं पे गुचड़ मुचड़ करना पड़ेगा हमें कुछ ना कुछ तो, ठीक है ना। X is equals to +1 की बात कर रहे हैं हम, है ना। अब x equal to +1 की अगर हम बात कर रहे हैं बच्चों, बहुत ध्यान से देखेंगे, x equal to +1 की अगर हम लोग बात कर रहे हैं बच्चों, x equal to +1 की बात कर रहे हैं, तो इसके लेफ्ट में यानी कि हम लोग थोड़ा सा छोटा नंबर ले सकते हैं, let's say 1 से छोटा छोटा नंबर कितना होगा, 0.5 ले लें, और 1 से थोड़ा बड़ा नंबर क्या ले लें भैया, 2 ले लें क्या, 2 ले लें, 2 ले लेते हैं, ठीक है। सो 0.5 पे हमने देखा ही था एफ डैश एक्स का साइन नेगेटिव है, एफ डैश एक्स का साइन नेगेटिव है, 0.5 पे देख चुके हैं। और 2 पे देखते हैं एफ डैश एक्स का साइन, तो देखेंगे बहुत ध्यान से एफ डैश 2 कितना हो जाएगा बच्चों, एफ डैश 2 कितना हो जाएगा, it is 12 into 2 into 2 plus 2 और 2 माइनस 1, तो यहाँ पे पॉजिटिव आ जाएगा। तो नेगेटिव से पॉजिटिव चेंज हो रहा है, यानी कि यहाँ पे भी क्या मिलेगा आपको, लोकल मिनिमम वैल्यू मिलेगी, ठीक है ना, लोकल मिनिमम वैल्यू मिलेगी, it is local minima, ठीक है। अब लोकल मिनिमा मिला है तो f x equal to 1 पे क्या मिलेगा आपको, लोकल मिनिमम वैल्यू मिलेगा, लोकल मिनिमम वैल्यू मिलेगा। और वो कैसे निकालेंगे हम लोग, x equal to 1 put करके। सो 4 और 3 7 और 12 से 12 खत्म हो गया तो 7, तो अगर आप बहुत ही ध्यान से देखेंगे पीछे जाके तो आपको देखिए तीन वैल्यूज मिल रही हैं आपको। X equal to 0 is the point of local maxima and local maximum value is 12। तो x equal to 0 पे 12 मिल रहा है, है ना, ये लोकल मैक्सिमा हो गया आपका, ठीक है। फिर आप देखेंगे x equal to 1 and x equal to -2 are the points of local minima and local minimum values of x equal to -1 and -2 are 7 and -20। तो अगर आप बहुत ध्यान से देखेंगे तो 7 and minus का 20 हमारे पास लोकल मिनिमम वैल्यूज आ गए। क्लियर है बच्चों? तो जैसा कि मैं आपको कह रहा था कि इस क्वेश्चन में अगर आपने देखा हो तो हमने फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट में थोड़ी जद्दोजहद करी है। क्या जद्दोजहद करी है? यानी कि हम लोग ये नंबर रख रहे थे और f dash x हमारा बड़ा लंबा सा था, f dash x हमारा लंबा सा था। हमें इस क्वेश्चन में टाइम क्यों लगा? क्योंकि इन नंबर्स को जब हम लोग f dash x में रख रहे थे तो f dash x बहुत लंबा था और कॉम्प्लेक्स होने की वजह से कैलकुलेशन भी कॉम्प्लेक्स थी और हम बहुत टाइम लगा रहे थे f dash x का साइन कंक्लूड करने में कि पॉजिटिव है कि नेगेटिव है। अब यही सेम क्वेश्चन हम लोग सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट लगा के देखेंगे कि क्वेश्चन कितना ज्यादा आसान हो जाएगा, ठीक है ना। यही same question second derivative test. अभी सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट क्या है? देखिए लोकल मैक्सिमा और मिनिमा के लिए हमने आपको एक फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट बताया, यानी कि लोकल मैक्सिमा मिनिमा निकालने के लिए फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट बताया। ऐसे ही लोकल मैक्सिमा मिनिमा निकालने के लिए सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट भी है, जो कि कई बार जो क्वेश्चन फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट से थोड़े से टफ पड़ते हैं तो वहां पे सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट लगा के क्वेश्चंस आसान हो जाते हैं, है ना। कोई भी चीज अगर हम लोग डेवलप कर रहे हैं तो उसके पीछे रीजन यही होता है कि यार चीजों को सिंप्लीफाई करना हमारा पर्पस है। कभी भी कोई नई चीज आती है तो क्या होता है, हमारी चीजें सिंप्लीफाइड होती हैं, तभी वो हम उसको एक्सेप्ट करते हैं, है ना। वो नया भी किस काम का जिसमें समस्या पुरानी है, है ना। तो इसलिए नए के अंदर पुरानी समस्या नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो आइए बात करते हैं सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट की, और फिर हम लोग क्या करेंगे, इस क्वेश्चन को री अटेम्प्ट करेंगे। इस क्वेश्चन को हम लोग री अटेम्प्ट करेंगे बच्चों, है ना, री अटेम्प्ट करेंगे। आइए बात करते हैं, आइए बात करते हैं, आइए बात करते हैं, आइए बात करते हैं, चलिए आइए बात करते हैं second derivative test. So how to find local maxima and minima, इसके लिए सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट भी आपको लिखवा रहे हैं। Local maxima and minima, local maxima and minima. तो इसके लिए क्या लिखवा रहे हैं बच्चों, आपको सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट लिखवा रहे हैं।
सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट लिखवा रहे हैं आपको, second derivative test, second derivative test, ठीक है, सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट लिखवा रहे हैं। आप स्टूडेंट्स बहुत ही ध्यान से देखिएगा, बहुत ही ध्यान से देखिएगा। सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट में भी हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले क्रिटिकल पॉइंट निकालते हैं। यानी कि हम लोग स्टेप 1 में है ना, सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट में देखो एक बात तो पता है, एक बात तो हमें पता थी, एक बात तो हमें पता थी कि यार लोकल मैक्सिमा और मिनिमा की अगर हम बात कर रहे हैं तो एक बात तो कंफर्म है कि लोकल आता कहां पे है, क्रिटिकल पॉइंट पे। लोकल मैक्सिमा मिनिमा आता कहां पे है, क्रिटिकल पॉइंट पे। लोकल मैक्सिमा आता कहां पे, क्रिटिकल पॉइंट पे। ये बात तो हमें पता ही है। तो इसलिए सबसे पहले क्या निकालेंगे भैया, स्टेप 1 पे क्रिटिकल पॉइंट निकालेंगे। तो स्टेप 1 क्या है बच्चों, step 1 first derivative test और सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट में सेम है। पुट f dash x बराबर 0 और ऐसा करने पे आपको कुछ x values मिलेंगे, कुछ x values मिलेंगे, and these are the critical points, these are the critical points. फिर हम इन क्रिटिकल पॉइंट्स का क्या करते हैं बच्चों, वन बाय वन एनालिसिस करते हैं। भैया क्रिटिकल पॉइंट तो आ गया, अब ये भी तो चेक करना पड़ेगा ना। देखिए ये क्रिटिकल पॉइंट्स आ गए हमारे पास, अब हमें ये भी तो चेक करना पड़ेगा ना कि किस क्रिटिकल पॉइंट पे मैक्सिमा आ रहा है, किस क्रिटिकल पॉइंट पे मिनिमा आ रहा है। भाई बिना ग्राफ को देखे आप कैसे बताओगे कि किस क्रिटिकल पॉइंट पे मैक्सिमा आ रहा है, किस क्रिटिकल पॉइंट पे मिनिमा आ रहा है। या तो दो तरीके हैं, या तो आप फंक्शन की वैल्यू निकाल निकाल के देखिए C1 पे, C2 पे, C3 पे, फिर कंपेयर करके देखेंगे कि किधर मैक्सिमा किधर मिनिमा है, है ना। लेकिन वो तो बहुत ही बोगस मेथड है, तो हमको क्या चाहिए, आसान मेथड चाहिए। तो क्रिटिकल पॉइंट पे, किस क्रिटिकल पॉइंट पे क्या आएगा, मैक्सिमा आएगा कि मिनिमा आएगा, उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, हर क्रिटिकल पॉइंट का एनालिसिस करते हैं। और यहां से इसी एनालिसिस की वजह से इसका नाम पड़ा है सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट। तो अब हम लोग ये सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट कहां लगा रहे हैं भैया, हम लोग इन क्रिटिकल पॉइंट्स पे। देखिए बच्चों, ये f dash x है। आप f double dash x को समझते हैं क्या होता है f double dash x? Basically f double dash x होता है d2y over dx square. इसकी वैल्यू आप x equal to c1 पे चेक करेंगे, यानी कि सेकंड डेरिवेटिव की वैल्यू आप कहां चेक करेंगे, x equal to c1 पे। अगर ये वैल्यू आपकी लेस देन 0 आ गई, यानी कि सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव में आप x equal to c1 put करेंगे, अगर ये वैल्यू आपकी लेस देन 0 आ गई तो इसको x equal to c1 को आप बोलते हैं लोकल मैक्सिमा।
बहुत सारे बच्चों को ऐसा लगता है, है ना, अभी से नहीं कई सालों से कि सर लेस देन जीरो है तो इसको लोकल मिनिमा बोलना चाहिए ना, ऐसा नहीं है। अगर second order derivative less than zero है तो उस पर्टिकुलर पॉइंट पे, जिस पॉइंट पे second order derivative less than zero आया है, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, लोकल मैक्सिमा बोलेंगे। ठीक है, क्यों बोलते हैं, रीजन क्या है? सो बेसिकली इसके पीछे रीजन है ज्योमेट्रिकल इंटरप्रिटेशन। अगर आप समझिए, बहुत ही ध्यान से समझिए, अगर आप समझिए, बहुत ही ध्यान से समझिएगा, बेसिकली किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे अगर सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव, किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव क्या होता है बच्चों, लेस देन जीरो होता है ना, तो इसका मतलब क्या होता है कि उस पर्टिकुलर पॉइंट पे आपका जो कर्व है वो कॉनकेव डाउनवर्ड होगा। क्या होगा? कॉनकेव डाउनवर्ड होगा। ये सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव का ज्योमेट्रिकल इंटरप्रिटेशन बता रहा हूं मैं आपको, है ना। तो भैया क्या होगा, कॉनकेव डाउनवर्ड होगा, कॉनकेव डाउनवर्ड होगा किसी भी पॉइंट पे। देखिए ये जो बात है, ये जो बात है, इसका ज्योमेट्रिक मीनिंग, इसका ज्योमेट्रिक मीनिंग क्या कहता है, इसका ज्योमेट्रिक मीनिंग क्या कहता है कि भैया इसका मतलब क्या है कि इस पर्टिकुलर पॉइंट पे ग्राफ आपका ऐसे होगा, उल्टा चांद होगा, उल्टा चांद होगा। अब उल्टा चांद होगा तो डेफिनेटली क्या हुआ, यहां पे मैक्सिमम आया होगा, और मैक्सिमम आया होगा तो इसलिए ये क्या हो गया, लोकल मैक्सिमा हो गया। ठीक है, तो ये आपको अगर रीजन जानना है तो आप इस बात को नोट भी कर सकते हैं, आप इस बात को नोट भी कर सकते हैं। अदरवाइज अगर आपको रीजन नहीं जानना है, अगर आपको रीजन नहीं जानना है, अगर आपको रीजन नहीं जानना है तो आप इतनी सी बात भी नोट कर सकते हैं। तो ये तो क्या हुआ बच्चों, हमने एक क्रिटिकल पॉइंट का एनालिसिस किया। किसका किया? एक क्रिटिकल पॉइंट का एनालिसिस किया, एक क्रिटिकल पॉइंट का एनालिसिस किया, एक क्रिटिकल पॉइंट का एनालिसिस किया। ठीक है, एक क्रिटिकल पॉइंट का एनालिसिस किया। ठीक है, एक क्रिटिकल पॉइंट का हमने एनालिसिस किया है। अरे का होगा भैया, का होगा, का होगा, का होगा, का होगा? अच्छा, इधर भी कुछ लफड़ा है क्या, उधर भी कुछ लफड़ा है क्या भैया? कोई बात नहीं, हम समझ गए हैं भैया लफड़ा क्या है। ओ अच्छा, चलता हूँ दुआओं में रखना, वो इसको ढका था ना हमने, हाँ इसलिए, ठीक है ना। तो इतनी बात आप लोग नोट कर लीजिए, ठीक है। अच्छा, अब ये तो हमने सिर्फ और सिर्फ एक क्रिटिकल पॉइंट का एनालिसिस किया, यानी कि अभी हमें और भी क्रिटिकल पॉइंट के एनालिसिस करने हैं सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट में, ठीक है। यानी कि अब हम लोग और क्रिटिकल पॉइंट्स का एनालिसिस करेंगे। चेक करते हैं, चेक करते हैं, चेक करते हैं।
तो भैया ये वाली बात जिसको समझ में आ गई बल्ले बल्ले, बहुत अच्छी बात है, जिसको समझ में नहीं आई कोई दिक्कत नहीं है, सिर्फ इतनी बात याद रख लो, बहुत है, ठीक है। चलिए बच्चों, अब स्टूडेंट्स बहुत ही ध्यान से देखते हैं। अब मैं सेकंड क्रिटिकल पॉइंट का एनालिसिस कर रहा हूं, यानी कि मैं सेकंड क्रिटिकल पॉइंट का एनालिसिस कर रहा हूं इसका। तो कहते हैं कि अगर सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव, या फिर हम लोग इसको d2y over dx square भी लिख सकते हैं, इसमें अगर आप x is equal to c2 put करोगे और इसकी वैल्यू ग्रेटर देन 0 आ गई, यानी कि सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव में आप x equal to c2 put करोगे और इसकी वैल्यू ग्रेटर देन 0 आ गई, तो ये क्वांटिटी आपकी क्या कहलाएगी, लोकल मिनिमा कहलाएगी। अब इसके पीछे भी लॉजिक है, इसके पीछे भी लॉजिक है। क्या लॉजिक है, इसका भी एक ज्योमेट्रिक इंटरप्रिटेशन है। कहते हैं कि अगर किसी पॉइंट पे second order derivative greater than 0 होता है तो इस बात का ज्योमेट्रिक मीनिंग क्या होता है कि उस पॉइंट पे ग्राफ जो है वो कॉन्केव अपवर्ड होगा। क्या होगा, कॉन्केव अपवर्ड होगा। यानी कि इस बात का ज्योमेट्रिक मीनिंग, इस बात का ज्योमेट्रिक मीनिंग क्या है बच्चों, ज्योमेट्रिक मीनिंग क्या है कि भैया अगर किसी पॉइंट पे second order derivative greater than 0 है तो उस पॉइंट पे आपका ग्राफ सीधा चांद होगा, कॉन्केव अपवर्ड ग्राफ होगा। अब कॉन्केव अपवर्ड हुआ तो इसका मतलब इस पॉइंट पे मिनिमम ही आएगा, और मिनिमम आएगा तो इसलिए हम इसको लोकल मिनिमा घोषित कर सकते हैं, कर देते हैं, ठीक है ना। तो ये इसका रीजन है, ठीक है ना। कॉन्केव अपवर्ड और कॉन्केव डाउनवर्ड वाली बात हमने आपको बता दी। बहुत सारे बच्चों को ये बात समझ में आती है, अच्छी भी लगती है, वो नोट भी कर लेते हैं। बहुत सारे बच्चे इस बात को स्किप कर देते हैं और सिर्फ मोटा मोटा ज्ञान जो है उसको याद रखते हैं ना। तो मोटा मोटा ज्ञान क्या है यहाँ पे, मोटा मोटा ज्ञान हमारे पास ये है मेरे भाई, मोटा मोटा ज्ञान ये है हमारे पास। अच्छा, अब हमने दो क्रिटिकल पॉइंट का एनालिसिस कर लिया, दो क्रिटिकल पॉइंट का एनालिसिस कर लिया। अब यहां पे ठीक है, ये हटा दूं क्या, है ना, ये हटा दूं, जिसने नोट कर लिया अच्छी बात है, जिसने नहीं किया वो भी अच्छी बात है, ठीक है, ठीक है। तो ये तो हमने आपको एक्स्ट्रा नॉलेज दी थी। अब स्टूडेंट्स बहुत ही ध्यान से समझेंगे। अब हम लोग तीसरा क्रिटिकल पॉइंट का एनालिसिस कर रहे हैं कि भैया f double dash x यानी कि d2y over dx square. अब देखो, अगर हम क्रिटिकल पॉइंट नंबर 3 डालते हैं यानी कि x equal to c3 रखते हैं, तो देखो एक बार नेगेटिव आ चुका, second order derivative less than 0 आ चुका, एक बार ग्रेटर देन 0 आ चुका, मान लो इस बार क्या आ जाए, इक्वल टू 0 आ जाए, यानी कि सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव की value x equal to c3 रखने पे इक्वल टू 0 आ जाए, तो ऐसी जगह पे सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट फेल हो जाएगा और we will go to first derivative test. फिर हम लोग फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट पे वापस से पहुंच जाएंगे, ठीक है, और देखेंगे कि भैया कहीं पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन तो नहीं आ रहा x equal to c3 पे, ठीक है, क्लियर है क्या? तो ये हुआ आपका सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट। अब यही सेम सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट आपका अप्लाई करके दिखाते हैं हम कहां पे, आपका इस वाले क्वेश्चन में, जो कि बहुत ज्यादा लेंथी हो गया था from the first derivative test. तो फटाफट से बच्चों सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट को आप नोट करेंगे। क्लियर है? अरे क्लियर है क्या बाबा? जल्दी बोलो ना, जल्दी बोल दो, बोल दो ना जरा, बोल दो ना जरा। चलिए अब स्टूडेंट्स हम लोग क्रिटिकल पॉइंट तो निकाल चुके थे, सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट में भी क्रिटिकल पॉइंट निकालने का मेथड तो सेम ही है। अब हम लोग यहां से फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट नहीं लगाते हैं, हम यहां पे सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट लगाते हैं, ठीक है, सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट लगाते हैं, ठीक है, सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट लगाते हैं। चलिए भैया एक एक क्रिटिकल पॉइंट का एनालिसिस करेंगे, है ना। स्टेप 2, और ये क्या लगा रहे हैं हम लोग यहाँ पे, सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट। पहले नंबर पे हमने f double dash x किया, यानी कि हम लोग second order derivative d2y over dx square निकाल रहे हैं, यानी कि हम लोग फंक्शन को कहां से डिफरेंशिएट करेंगे। देखिए f dash x निकाल चुके थे, इसका दोबारा से डिफरेंशिएशन करना है, तो दोबारा से डिफरेंशिएशन कितना हो गया, 12 तिया 36 एक्स स्क्वायर प्लस 12 दूनी 24 एक्स माइनस का 24। ठीक है भैया, यही आ गया सेकंड डेरिवेटिव। भैया जल्दी से देखिए, 12 तिया 36 एक्स स्क्वायर, 12 दूनी 24 एक्स माइनस का 24। अब स्टूडेंट्स, अब अपना d2y over dx square में आप पहला क्रिटिकल पॉइंट रखिए, यानी कि x equal to 0। अब x equal to 0 put किया आपने तो क्या हो जाएगा भैया, ये भी 0, ये भी 0 और माइनस का 24, यानी कि ओवरऑल माइनस का 24 आ गया। अब सेकंड डेरिवेटिव क्या आ गया भैया आपका, लेस देन 0। सेकंड डेरिवेटिव आपका क्या आ गया, सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव क्या आ गया भैया, x equal to 0 पे लेस देन 0। अब हमने आपको क्या बताया था, अगर second order derivative x equal to c1 पे लेस देन 0 आ जाए तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, लोकल मैक्सिमा। तो यानी कि अब हमारे पास x equal to 0 क्या हो गया बच्चों, लोकल मैक्सिमा। कहने लगा सर ये तो बहुत ही ज्यादा आसान तरीके से बता दिया आपने हमें, है ना। अब इसके कॉरस्पॉन्डिंग आप जब f x equal to 0 निकालोगे तो वही आपका क्या आ जाएगा, लोकल मैक्सिमम वैल्यू आ जाएगी, और जो कि कितनी आ गई थी बच्चों, x equal to 0 put करने पे 12 आ गई थी, है ना, 12 आ गई थी। अच्छा, अब हम लोग सेकंड पॉइंट, यानी कि हम लोग क्या करते हैं, सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव में अब हम लोग x की वैल्यू क्या पुट करते हैं बच्चों, -2 पुट करते हैं, तो देखिए अब -2 पुट करेंगे तो कितना होगा, -2 2 दूनी 4, 36 चौक, 36 दूनी 72 दूनी 144, तो प्लस का 144 आएगा, -24 दूनी 48 और माइनस का 24। आपको भी दिख रहा है यार ये क्वांटिटी साफ साफ ग्रेटर देन 0 है, ठीक है। तो इसका मतलब अगर second order derivative greater than 0 है तो हम लोग क्या बोलेंगे, लोकल मिनिमा बोलेंगे। तो this is what बच्चों, this is what बच्चों, लोकल मिनिमा। चेक कर लो, चेक कर लो, चेक कर लो, ठीक है ना। तो यहां पे लोकल मिनिमा आ जाएगा, इसके corresponding f x equal to -2 पे आपको क्या मिलेगा बच्चों, it is local minimum value, local minimum value, ठीक है। कितना आ गया था बच्चों ये, -2 पे देखेंगे, -2 दूनी 4 दूनी 8 दूनी 16 3 48 और 2 दूनी 4 दूनी 8 चौक 32 और 2 दूनी 4 माइनस का 48 प्लस 12, यानी कि ये माइनस का 20 आ गया, ठीक है। क्लियर है बच्चों, क्लियर है। अब स्टूडेंट्स मेरे पास क्या है, तीसरा क्रिटिकल पॉइंट भी तो है ना मेरे पास, तीसरा क्रिटिकल पॉइंट भी तो है ना मेरे पास, चेक करो, तीसरा क्रिटिकल पॉइंट भी है भैया मेरे पास, तीसरा क्रिटिकल पॉइंट भी तो है मेरे पास, चेक कर लो। ये है x equal to 1। अब देखो 1 पे कितना वैल्यू होगा, 36 प्लस 24 माइनस 24, तो 36 प्लस 24 माइनस 24, अब आपको पता है ये ग्रेटर देन 0 हो जाएगा। अब अगर ये ग्रेटर देन 0 हो गया बच्चों तो हम इसको क्या बोलेंगे, हम इसको बोलेंगे लोकल, है ना, मिनिमा। अब लोकल मिनिमा, और इस पे क्या मिलेगा बच्चों हमें, हमें f x equals to 1 पे क्या मिल जाएगा बच्चों, it is, देखेंगे ऊपर x की वैल्यू 1 रख के देखेंगे तो 4 और 3 7 और 12 से तो 12 कट गया 7, सो ये भी आपकी लोकल मिनिमम वैल्यू। अब बच्चों मेरी बात सुनेंगे, सेकंड डेरिवेटिव से कितना आसान हो गया ये, सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट से ये क्वेश्चन बड़ा आसान हो गया, बहुत आसान हो गया, वेरी गुड। तो बच्चों अब हमारी चॉइस है, ठीक है, कि हम फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट भी लगा सकते हैं, सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट भी लगा सकते हैं किसी भी क्वेश्चन में, बट बहुत ही ध्यान से समझना, बट बच्चों इसकी एक पहचान भी है। जब भी आपका एफ डैश एक्स कॉम्प्लेक्स होने लगे, जब भी आपका एफ डैश एक्स बहुत ज्यादा कॉम्प्लेक्स ऊट पटांग से आने लगे, तो जाहिर सी बात है एक बार और डिफरेंशिएट करके ये सिंप्लीफाई हो जाता है। तो जाहिर सी बात है जब जब फर्स्ट डेरिवेटिव आपका कॉम्प्लेक्स हो तब तक भलाई इसी में है कि सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट से क्वेश्चन सॉल्व करने चाहिए। और 90% केसेस में सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट हमेशा आसान पड़ता है, तो इसलिए बहुत सारे बच्चे तो फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट लगाते ही कम है, ठीक है। और कोई ऐसी बुराई नहीं है, आप किसी भी डेरिवेटिव टेस्ट से क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो अब स्टूडेंट्स अगर हम लोग बैक टू the Back to the initial page चले जाएं, यानी कि इनिशियल पेज क्या है हमारा ये। तो अगर आप बहुत ही ध्यान से देखें तो हमने आपको ग्राफिकली मैक्सिमम मिनिमम निकालना सिखाया, हमने आपको रेंज से निकालना सिखाया, फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट भी सिखा दिया, सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट भी आपको हमने सिखा दिया है, ठीक है। अब स्टूडेंट्स, क्योंकि लेक्चर काफी लंबा हो जाएगा ये, और आप यकीन मानो अभी मैंने मैक्सिमम और मिनिमम में सिर्फ थ्योरी पढ़ाई है, अभी क्वेश्चंस कराना बाकी है। तो ये वाला जो पार्ट है, ठीक है, plus questions, I would suggest कि हम लोग नेक्स्ट पार्ट में करें तो ज्यादा बेटर है, क्योंकि अभी ये फिर ये बहुत लंबी वीडियो, ये 3 3.5 4 घंटे की वीडियो पहुंच जाएगी। तो I think इतना मैक्सिमम मिनिमम आपको समझ में आया होगा, आपने एंजॉय के साथ, है ना, मजे के साथ इसको पढ़ा होगा। तो उम्मीद करता हूं, है ना, कि सबको बढ़िया लगा होगा, समझ में आया होगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, और ये वाला पार्ट भी कवर करते हैं, प्लस जितना अभी तक सीखा है उसके ऊपर खूब धड़ल्ले से क्वेश्चंस भी करते हैं सॉल्व, ठीक है ना। So thank you very much students. के नोट्स आपको हमारे CBSE class app पे मिल जाएंगे फ्री स्टडी मटेरियल सेक्शन में, एंड सो that आप on the way on the go कभी भी स्क्रॉल अप स्क्रॉल डाउन करके रिवाइज कर सकते हैं। And see you in the next lectures. Thank you very much, bye bye, love you all.